नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Competition Community के यूट्यूब चैनल पे। आज हम लोग बात करने वाले हैं एक नए सब्जेक्ट को लेकर के, और आज का जो हमारा सब्जेक्ट है वो है इतिहास। हम लोग हिस्ट्री के ऊपर बात करेंगे। हम आपको बता दें कि इससे पहले ज्योग्राफी और पॉलिटी के ऊपर हम लोगों ने बात कर लिया है, तो अभी हम इतिहास के ऊपर बात करेंगे, यानी कि हिस्ट्री। और हिस्ट्री के ऊपर जब हम बात करेंगे तो आप जानते हैं कि इतिहास को तीन अलग अलग काल निर्धारण में पढ़ा जाता है। इस बात को आप अच्छे तरीके से जानते हैं। अगर उस काल निर्धारण को हम इस तरीके से बात करें तो प्राचीन भारत के इतिहास, यानी हम प्राचीन इतिहास की बात करते हैं, प्राचीन भारत के इतिहास, मध्यकालीन भारत के इतिहास की बात करते हैं, ठीक है, और आधुनिक भारत के इतिहास की बात करते हैं। जब हम इसको पढ़ते हैं तब आधुनिक भारत के इतिहास, तो तीन काल निर्धारण में हम इसको पढ़ते हैं। और आज जो हम अपना क्लास की शुरुआत करेंगे बिल्कुल वैसे ही शुरू करेंगे जैसे आप पढ़ना नॉर्मली शुरू करते हैं, यानी कि प्राचीन भारत के इतिहास से शुरू करेंगे और क्रम से लेकर के हम आधुनिक भारत के इतिहास यानी कि भारत की आज़ादी तक की पूरी बात यहाँ पे बताएंगे। आज का आ, क्लास हमारा इतिहास का पहला क्लास है और पहले क्लास में हम indus valley civilisation से चीज़ों को शुरू करेंगे। इस बात को ध्यान में रखिएगा। और मैं हमेशा जैसा कहता हूं कि आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करें, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। Previous year question paper solve करना बहुत ज़रूरी है, आप सॉल्व करें एक। और दूसरी बात जो मैं आपको हमेशा कहता हूं वो ये है कि ये जो मैं पढ़ा रहा हूं ये न सिर्फ SSC के लिए है, बल्कि SSC, रेलवे या दूसरे स्टेट लेवल के जितने भी, जैसे व्यापम हो जाते हैं, बिहार में दरोगा का हो जाता है या बिहार पुलिस के हो जाते हैं, ग्रुप डी का हो जाता है, जितने तरीके के एग्जामिनेशन होते हैं सबके लिए रेलिवेंट है। इस बात को आप समझ लीजिए। स्टेट पीएससी के लिए रेलिवेंट है, इस बात को आप समझ लीजिए। आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर देख लीजिए, अगर वहाँ से क्वेश्चन पेपर आपका बन रहा हो मेरे पढ़ाने के बाद तो फिर मेरे बात पे भरोसा कीजिए, नहीं तो नहीं कीजिए। लेकिन प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर जरूर आप एक बार सॉल्व करेंगे मैं जो जिस तरीके से पढ़ाऊंगा उसके बाद, क्योंकि इससे आपका बिलीव हमारे ऊपर बढ़ेगा, इससे आपका बिलीव अपने ऊपर ही बढ़ेगा कि चलो जो हम पढ़ रहे हैं वो बिल्कुल सही है, यानी बिल्कुल टू द पॉइंट है, सही ट्रैक पे है, ठीक है। तो ये बात मुझे बताना था आपको स्पेशली, क्योंकि बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि सर किसके लिए, सीजीएल के लिए, सीएचएसएल के लिए है, रेलवे के लिए। अरे किसी के लिए नहीं, ये एक टॉपिक है जो मैं पढ़ा रहा हूँ, उसके बाद चाहे तुम किसी एग्जाम में जा कर के बैठ जाओ, कोई फर्क नहीं पड़ता है। इस मेंटालिटी के साथ आप किसी टॉपिक को पढ़ेंगे, जब भी पढ़ेंगे आगे भी तो ठीक है ना। तो हम लोग शुरू करते हैं indus valley civilisation, सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं। इसका पहला पॉइंट ही होता है सिंधु घाटी सभ्यता का उद्गम, यानी कि कैसे इसका शुरुआत हुआ, कैसे इसका उद्गम हुआ। तो इसके उद्गम को लेकर के बहुत सारी बातें कही गई है समय समय पे। उसमें कुछ कुछ बातें यहाँ पर है, जैसे द्रविड़ के द्वारा स्थापित सभ्यता, यानी कि द्रविड़ लोग इसको स्थापित किए हैं, या आर्यंस जो बाद के आर्यन और उससे पहले के जो लोग आए वो कहीं ना कहीं आर्यन ग्रुप से ही थे, तो वो इसकी स्थापना किए है। कुछ लोग कहते हैं कि मेसोपोटामिया जो उस indus valley civilisation के समकालीन सभ्यता थी उसका काम है। कुछ ईरानी बलूची और कुछ भारतीय उद्गम के सिद्धांत को लेकर के बात करते हैं। तो इन ओरिजिन को लेकर के हम बहुत बात इसलिए नहीं करेंगे क्योंकि ओरिजिन से आपके एग्जाम के जब क्वेश्चन आते हैं तो बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्शियल होता है ये क्वेश्चन, क्योंकि हर पॉइंट्स का कुछ ना कुछ आ, क्या बोलते हैं अगेंस्ट पॉइंट है, यानी कि अगर ये बात है तो इसके कुछ विपक्ष में भी बातें कही गई कि नहीं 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 इसको हम कैसे मान लें, इसके कारण तो ये है। आर्यों के बारे में कहा जाता है इसको कैसे माने, ये तो ग्रामीण सभ्यता वाले लोग थे। द्रविड़ के बारे में कहा जाता है वो तो साउथ इंडिया में है और indus valley civilization south India में विस्तार नहीं दिखा जाता है एक दैमाबाद को छोड़ करके। उसके बाद और भी बहुत सारे मेसोपोटामिया का प्रभाव से बिल्कुल इनकार करते हैं। तो कहने का मतलब ये है कि आ, अगर इसके ओरिजिन का ये पॉइंट है तो कहीं ना कहीं इसके अगेंस्ट में भी बातें चलती है। तो हम इसको यहीं पे छोड़ते हैं और indus valley civilisation को पढ़ने की कोशिश करते हैं कि ये है क्या, किस तरीके की सभ्यता है और क्या कहानी है। देखिए indus valley civilisation की टाइम पीरियड को आप वहाँ पे ध्यान दे रहे होंगे, आपके सामने में टाइम पीरियड लिखा हुआ है। टाइम पीरियड को लेकर के भी छोटी मोटी बातें कही जाती है और दो तीन तरीके की बातें हैं। मैंने यहाँ पे दो बातें टाइम पीरियड को लेकर के लिखा है, ज़्यादा बात कंफ्यूजन ना हो आपको इसलिए मैं नहीं लिख पाया हूँ, क्योंकि आप एनसीईआरटी पढ़ेंगे और दूसरे तीसरे किताब पढ़ेंगे तो चीज़ें थोड़ी सी अलग हो जाती हैं। तो मैं भारत सरकार की किताब के हिसाब से फॉलो करूँगा और उन्हीं को लेकर के चलूँगा, क्योंकि भारत सरकार यानी कि एनसीईआरटी की किताब हो या इंदिरा गांधी जो नेशनल ओपन यूनिवर्सिटी उनकी किताबें हो, दिल्ली यूनिवर्सिटी की, और मतलब जितने भी बड़े बड़े यूनिवर्सिटीज़ हैं उनकी किताबों में जो चीज़ें लिखी रहती है उसको माना जाता है। अगर आप कभी चैलेंज भी करने जाएंगे तो उन्हीं चीज़ों को आपको एविडेंस के रूप में दिखाया जाएगा, देखना दिखाया ना होगा, कोई दूसरे तीसरे छोटे मोटे राइटर की किताब या छोटे मोटे पब्लिशर की किताब से काम नहीं चलेगा। चलिए ठीक है, आगे चलते हैं। तो हम लोग देखते हैं कि indus valley civilisation का टाइम पीरियड क्या है। तो देखो मोटा मोटी टाइम पीरियड जो indus valley civilisation का है वो 2550 बीसी से लेकर के 1750 बीसी है, मोटा मोटी टाइम पीरियड जो हम लोगों ने यहाँ पे लिखा है। लेकिन सी चौदह आप जानते हैं कार्बन चौदह पद्धति होता है, जो केमिस्ट्री वाले लोग हैं वो अच्छे तरीके से समझते होंगे, और ये आम बोल पॉइंट है जिसको आप बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन भी पूछा है कि सी फोर्टीन क्या होता है। तो काल निर्धारण की एक पद्धति है जिसमें कार्बन को आ, का जो एज है उसको निकाला जाता है। ये छोटी सी बात है जो एग्जाम के क्वेश्चन भी बनते हैं और उसका आंसर जो मैंने बताया वो होता है। तो पॉइंट ये है कि कार्बन सी चौदह पद्धति के हिसाब से डेट क्या है। तो सी चौदह पद्धति के हिसाब से तेईस सौ बीसी से सत्रह सौ पचास बीसी है, यानी कि ईसा पूर्व है। यहाँ पे आप में से कुछ बच्चे बीसी और एडी में शायद कंफ्यूज ना करें तो मैं आपको बता दूं ठीक है, बीसी और एडी में आप लोग कंफ्यूज बिल्कुल भी ना करेंगे, ठीक है। देखो ये बीसी है, है ना, बीसी यानी कि, और ये है एडी, ठीक है, ये बिफोर क्राइस्ट है, एमएनडीनो है। तो बीसी और एडी, अब क्या किया है एनसीईआरटी ने, बीसी को अभी बीसीई कर दिया है, बीसीई बिफोर कॉमन एरा, है ना, <clears throat> ठीक है, बिफोर कॉमन एरा, और एडी को कर दिया है सीई कॉमन एरा। तो कहीं आपको बीसीई और सीई दिख जाए तो इसको अच्छे तरीके से समझिएगा, सीई का मतलब एडी और बीसीई का मतलब, बीसीई का मतलब बीसी यानी कि बिफोर क्राइस्ट। अब यहाँ पे थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं तो इसको हिंदी में बोलते हैं ईसा पूर्व, इसको क्या बोलते हैं हिंदी में, ईसा पूर्व, और इसको क्या बोलते हैं ईस्वी, यानी कि एक होता है इस ईसा के जन्म के बाद और एक है कि ईसा के जन्म से पहले और ये है ईसा के जन्म से, ठीक है। तो ईसा के इसलिए यहाँ पे ईस्वी और ईस्वी पूर्व कर दिया, बीसी सी कॉमन एरा और बिफोर कॉमन एरा और बीसी बिफोर क्राइस्ट और एमिडोनी। इसका मतलब क्या होता है, खुशी का दिन, हैप्पीनेस डे, हैप्पी डे, जो हैप्पीनेस डे है ना, तो उसी तरह लोगों ने जैसे देखो जिसके हाथ में जो मिला, जिसके हाथ में सत्ता आई, जिसके हाथ में पावर आया, जिसके हाथ में चीज़ों को बनाने का पूरी की पूरी व्यवस्था आई, उन्होंने अपने तरीके से चीज़ों को एनालाइज किया। अगर कुछ लोगों को लगता है कि हैप्पी डे एक ईस्वी यानी कि ईसा के जन्म के बाद हैप्पी डे शुरू हो गया है, तो मुझे तो नहीं लगता है, क्योंकि ईसा के जन्म के बाद की कहानी अगर मैं बताना शुरू करूँ, यानी कि एक ईस्वी से लेकर के और आज तक, जो कि मुझे लगता है पूरे दुनिया और भारत की सारी जो इम्पोर्टेंट लड़ाइयाँ हैं और जो इम्पोर्टेंट घटना है वो मेरे जहन में है और मैं बता सकता हूँ, समय चाहिए। तो आप देखिएगा कि कितने आ, मतलब बेकार तरीके की चीज़ें हुई है और कैसे इसको हैप्पी डेज या हैप्पीज टाइम कह दिया जाता है, ये मेरे को समझ में नहीं आता है, ठीक है। जिसमें दो आप अच्छे तरीके से जानते हैं, दो वर्ल्ड वार हुआ था, उसके उससे पहले पता नहीं कितने कौन कौन आया, तैमूर और चंगेज और बाबर, और दुनिया में आ, आ, क्या बोलते हैं क्रूसेड हुआ, यानी धर्म युद्ध हुआ, ईसाइयों में भी प्रोटेस्टेंट और कैथोलिक के बीच में, उसके बाद फिर इस्लाम, पूरा एकदम। चलिए ठीक है, तो कोई हैप्पी डेज नहीं था, है ना। तो ये बीसी, एडी, बीसीई, सीई, ईस्वी, ईसा पूर्व, ये समझ में आ गया होगा आपको। अब बीसी को कैसे कैलकुलेट करते हैं, तो देखो उल्टा करते हैं। अगर यहाँ पे 1700 यहाँ पे बीसी लिखा हुआ है तो इसका मतलब ये कैसे चलेगा वो मैं बताता हूँ। ये चलेगा 1700, 1699, 1698, सोलह सौ संतानवे, सोलह सौ छियानवे, सोलह सौ पंचानवे, ऐसे करके पीछे पीछे चलेगा और एक तक आएगा, यानी कि ये ऐसे करके एक तक आएगा। और ईस्वी कैसे चलेगा, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। तो ये बात आप ध्यान में रखिएगा कि जब आप ईस्वी सन को देखते हैं यहाँ पे, तो देखिए ज़्यादा पहले है और कम बाद में है, तो इसका मतलब है कि ये पीछे की तरफ चल रहा है, पीछे की तरफ, यानी 2550, 2549, 2548, 2500।
सैंतालीस, पच्चीस सौ छियालीस, ऐसे वापस जाते जाते सत्रह सौ पचास तक आया। तो इस वजह से इसको भी थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा, टाइम पीरियड को लेकर के मन में कोई कंफ्यूजन आपके ना हो। चलिए, तो सी चौदह पद्धति से तेईस सौ बीसी से सत्रह सौ पचास बीसी मानते हैं और नॉर्मली जो है ना पच्चीस सौ पचास से सत्रह सौ पचास माना जाता है और इसको टिक भी करके लोग आते हैं। सी चौदह पद्धति से पूछेगा तो, तो ट्वेंटी थ्री हंड्रेड आप कर लीजिएगा। अब यहाँ पे बीच में मैंने लिखा है कि इसके काल को तीन भागों में बांट दिया है। देखो, अब indus valley civilisation के काल को तीन भागों में बांटा, तीन भागों में बांटने का कोई ऐसा औचित्य नहीं है, लेकिन बस बांट दिया। मैंने कहा था नहीं काल निर्धारण पर बात करेंगे तो काफी समय लग जाएगा, तो अगर बांट दिया है तो एक पहले काल निर्धारण को कहते हैं प्रारंभिक काल, यानी कि indus valley civilisation का शुरुआती बिंदु है, घर, शहर बन, शहर बनने की प्रोसेस में है या फिर घर बन रहे हैं, व्यापार चल रहा है, आधुनिकता थोड़ा थोड़ा आ रही है, क्योंकि आप जानते हैं कि बिल्कुल शहरी सभ्यता थी, आधुनिकता थोड़ी थोड़ी आ रही है, ये कहानी चल रही है प्रारंभिक काल में। उसके बाद एक होता है कि आ, मतलब जो होता है ना जिसको बोलते हैं चरमोत्कर्ष, चरम काल, मतलब इस काल में बिल्कुल indus valley civilisation अपने चरम पे है, शहरों का उत्थान हो गया है, दुकानें, व्यापार, लोगों की सोच विचार, हर चीज मतलब एक तरीके का समझ लीजिए कि रेनेसा जैसा चीजें चल रही है यहाँ पे। जो हम लोग इटली में पढ़ते हैं चौदहवीं सदी में रेनेसा, वो आज से पाँच हजार साल पहले हमारे देश में चल रही है, वो कहानी हो रहा है शहर बनाने के मामले में, लोगों के सोच के मामले में, गहना कपड़े, हर चीज के मामले में। उसके बाद आता है पतन का काल, और आप जानते हैं जिसका उत्थान हुआ है उसका पतन होगा, ये बात तय है। तो इस तरीके से इसको ऐसा बांटा गया है, तो इसको लेकर के बहुत परेशान नहीं होंगे, क्योंकि ये चीज़ें जो है ना बहुत अंदर तक चला जाता है, बड़ी डीप तक चला जाता है, ठीक है। चलिए, तो indus valley civilisation के काल निर्धारण को लेकर के हमने बहुत सारी बातें की, बीसी एडी वगैरह सब कुछ आपको समझा दिया है। अब आगे बढ़ते हैं indus valley civilisation को लेकर के, ये है क्या सभ्यता और किस तरीके से चीजें हैं। देखिए, जब indus valley civilisation की शुरुआत हो रही थी और indus valley civilisation की खुदाई हो रही थी, देखो शुरुआत का क्या बात है, शुरुआत तो 5000 साल पहले हुई थी, जाने तो हम बहुत बाद में है। तो जब indus valley civilisation की खुदाई हो रही थी, खुदाई होने की शुरुआत हो रही थी, तो उस समय हमारे देश में लोग, जैसे हमारा देश गुलाम था ब्रिटेन का, और हमारे देश का अगर हम बात करते हैं तो हम पाकिस्तान से लेकर के और बांग्लादेश सबको समाहित करते हैं, क्योंकि उन्नीस सौ सैंतालीस अभी आया नहीं है। तो जब तक उन्नीस सौ सैंतालीस नहीं आएगा तब तक हमारा देश, जब हम लोग बोलेंगे तो हम पाकिस्तान से लेकर के बांग्लादेश को इंक्लूड करेंगे, तभी हम अपना अपना देश बोलेंगे, ठीक है। चलिए, तो चूंकि हम गुलाम थे और गुलामी का पूरा का पूरा एक दौर चल रहा था, तो उस गुलामी के दौर में हम क्या देखते हैं कि आ, कुछ साइट्स वगैरह जो बड़ा इंपॉर्टेंट था वो समझ में आता है। तो उसमें कुछ कुछ लोग जो इन्वॉल्व थे और किस तरीके से चीज़ों को बाहर ले आया गया और लोगों के नज़र में लाया गया, उसके बारे में थोड़ा सा बात करते हैं। सबसे पहले अलेक्जेंडर कनिंघम अठारह सौ तिरपन में हड़प्पा संस्कृति के मोहरों को देखा।
और यहाँ पे एक बात ध्यान रखिएगा, ऐसा नहीं है कि लोग देखे नहीं थे, लोग उससे पहले भी देखे थे, लेकिन लोगों को ये समझ नहीं आ रहा था कि है क्या। लेकिन जब स्टडी शुरू हुआ, यानी कि जब उसके ऊपर चर्चा शुरू हुआ, उसके ऊपर बात शुरू हुआ, उसको बड़े कीन दृष्टि से देखना शुरू हुआ, तो लोगों को लगा अरे इतनी डेवलप सभ्यता और इन गुलामों के पास। तो अंग्रेजों ने क्या किया, काफ़ी दिनों तक इसको छुपा के रखा, काफ़ी दिनों तक छुपा के रखा, और फिर इसको अगर उजागर भी किया तो कुछ इस तरीके से कहीं वेस्ट से कोई लोग आए थे पश्चिम से और इन्होंने इस सभ्यता को बनाया था। मतलब तुम लोग कमजोर हो और कमजोर ही रहोगे, ये पूरे दिमाग में भरने की कोशिश किया। यानी कि अगर कोई अच्छी चीजें हैं वो भी किसकी देन है, वेस्ट की देन है, यानी पश्चिम की देन है। ऐसा अंग्रेजों ने हमेशा चाहा है, आज भी चाह रहे हैं। अंग्रेजों का इतिहास अगर आप पढ़ेंगे, अंग्रेजों राइटर का, तो कुछ एक को छोड़ दिया जाए तो हमेशा अपने डोमिनेंट यानी कि वेस्ट के डोमिनेंट की बात करेंगे, ताकि ये लोग का जो मेंटालिटी है वो हमेशा गरीबी बना रहे, पैसे से गरीब नहीं, सोच का भी गरीब, पैसे का भी गरीब, अपने आप को हमेशा गुलाम समझे, अपने आप को हमेशा दबा हुआ समझे, नीचे समझे, कुचला हुआ समझे। ये बात समझ में नहीं आ रहा है उन लोगों की कि आज जो है ना हमारा पूरा का पूरा विंडोज़ और गूगल और पता नहीं कौन कौन सब हम ही लोग चला रहे हैं, ठीक है, ये आप लोग भी जानते हैं। तो अलेक्जेंडर कनिंघम जो है ना अठारह सौ तिरपन में हड़प्पा संस्कृति के सबसे पहले मोहरों को देखा था। उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं 1921 में, काफी दिनों तक इसको दबा के रखा गया जैसा आप देख रहे हैं। और इसके पीछे एक और कारण होगा कि उस समय तक जो रिसोर्सेज थे वो भी बहुत सीमित थे, सीमित थे, ठीक है। उन्नीस सौ इक्कीस में क्या देखते हैं कि जॉन मार्शल ने दयाराम की साहनी से हड़प्पा की खुदाई की। हड़प्पा एक साइट है, हड़प्पा की खुदाई की। और चूंकि सबसे पहला साइट हड़प्पा था तो इसलिए इस सभ्यता का नाम हड़प्पा सभ्यता भी कह दिया गया, ठीक है, हड़प्पा सभ्यता। तो अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चन ये पूछेगा कि हड़प्पा सभ्यता क्यों कहा गया, आ, आ, क्या बोलते हैं, और indus valley civilisation यानी सिंधु घाटी सभ्यता क्यों कहा गया, दोनों ही नाम, ठीक है। हड़प्पा सभ्यता क्यों कहा गया और सिंधु घाटी सभ्यता क्यों कहा गया? तो हड़प्पा सभ्यता इसलिए कहा गया क्योंकि हड़प्पा पहली साइट थी जो खुदाई की गई थी, तो हड़प्पा सभ्यता हो गया। और indus valley civilisation इसलिए कहा गया क्योंकि जो बड़े बड़े साइट्स थे और मैक्सिमम साइट शुरुआती समय में वो सिंधु नदी के किनारे मिले, और चूंकि सिंधु सबसे बड़ी नदी है, वहाँ के जितने भी नदियाँ हैं सारे ट्रिब्यूटरीज है सिंधु की, आपने ज्योग्राफी पढ़ लिया है, तो indus valley civil, indus valley यानी इंडस जो नदी है उसको आप दिमाग में रखें और उसके जितने भी सहायक नदियाँ उसको भी आप दिमाग में रखें। तो आप देख रहे हैं कि सिंधु सबसे बड़ी नदी है, तो जितने भी सभ्यताएं मिली उसको सिंधु की सभ्यता ही कह लिया गया, क्योंकि सिंधु के आसपास ही मिली थी, सिंधु से जुड़े हुए मिली थी कहीं ना कहीं, तो सिंधु घाटी सभ्यता हो गया। और हड़प्पा किस लिए? क्योंकि पहला साइट है, पहला स्थल है जहां पे खुदाई की गई और इसे राजधानी मान लिया गया। क्या मान लिया गया? राजधानी।
आगे चल के जब मोहनजोदारो की खुदाई होती है, जैसा कि आप देख रहे हैं 1921 में रखालदास बनर्जी मोहनजोदारो, जब मोहनजोदारो की खुदाई होती है तो मोहनजोदारो हड़प्पा से बड़ा शहर निकलता है, हड़प्पा से ज़्यादा डेवलप शहर निकलता है और हड़प्पा से ज़्यादा विकसित शहर है। तो मोहनजोदारो को भी इसकी राजधानी मान लिया गया, मोहनजोदारो को भी, यानी कि हड़प्पा प्लस में मोहनजोदारो या मोहनजोदड़ो जो भी आप बोलते हैं, ये इसको क्या कहा गया, ट्विंस कैपिटल कहा गया, यानी कि दोहरी दो राजधानियां कही गई किसकी, हड़प्पा सभ्यता की या indus valley civilization का, ठीक है। और इस तरीके से फिर बहुत सारे साइट्स खोले खोदे गए, बहुत सारे साइट्स मिले। हम साइट्स के बारे में बात करेंगे, लेकिन पहले हम इसको यहाँ पे निपटाने की कोशिश करें, ठीक है। चलिए 1926 1934 तक एम एस वत्स ने हड़प्पा की खुदाई की और 1934 में जॉन मार्शल ने मोहनजोदड़ो की खुदाई की। चूंकि ये एग्जाम में क्वेश्चन हड़प्पा सभ्यता के दयाराम साहनी से कई बारी बना है, तो इसको मुझे बताना बड़ा इंपॉर्टेंट लगा और ये बताना भी चाहिए। तो दयाराम साहनी हड़प्पा के खुदाई में बड़ा इंपॉर्टेंट वर्क करते हैं, बड़ा इंपॉर्टेंट ध्यान में रखिएगा इसको, एग्जाम का क्वेश्चन यहाँ से बना है, इसको आप ध्यान रखिएगा दयाराम साहनी को। और फिर उसी तरीके से रखालदास बनर्जी मोहनजोदड़ो के खुदाई में अपना योगदान दिए हैं, तो इसको भी आप अच्छे तरीके से ध्यान में रखिएगा, ठीक है। मैंने इसको हाईलाइट कर दिया है हाईलाइटर से, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं कि हम लोग क्या देखते हैं, ठीक है। आगे देखते हैं हड़प्पा सभ्यता के भौगोलिक विस्तार के बारे में कि इसका विस्तार कहाँ कहाँ है, किस तरीके से इसका विस्तार हुआ है हड़प्पा सभ्यता का। देखिए जब हड़प्पा सभ्यता के विस्तार की बात करते हैं ना, तो सबसे नॉर्थ में, हालांकि मैं अभी फोटो भी दिखाऊंगा आपको, सबसे नॉर्थ में हमें मांडा दिखता है, यानी कि जम्मू और कश्मीर दिखता है सबसे नॉर्थ में, मांडा जम्मू एंड कश्मीर, देखो जे एंड के दिखता है सबसे नॉर्थ में। सबसे साउथ की बात करें तो दैमाबाद जो कि महाराष्ट्र में दिखता है, ये क्वेश्चन एग्जाम में आया है इसलिए इसको ध्यान में रखेंगे। पूर्व में हमें दिखता है आलमगीरपुर उत्तर प्रदेश में, आप देखिए ये मैं इसको ईस्ट कर देता हूँ, ठीक है, इसको साउथ कर देता हूँ, ठीक है, इसको नॉर्थ कर देता हूँ, ठीक है, और इसको वेस्ट कर देता हूँ यानी कि पश्चिम कर देता हूँ, और इसको नॉर्थ वेस्ट कर देता हूँ, ठीक है, उत्तर पश्चिम में इसको कर देता हूँ। तो और पश्चिम में क्या देखते हैं, सुतकागेंडोर और सुरकोटदा जो मकरान पाकिस्तान के तट पे है, जो ईरान का बिल्कुल बॉर्डर बनाता है। ये एग्जाम में क्वेश्चन यहाँ से बहुत बार आए हैं, इस बात को ध्यान में रखिएगा, बहुत बार आए हैं, बहुत बारी। आलमगीरपुर उत्तर प्रदेश और पूर्व में और नॉर्थ वेस्ट में ये भी क्वेश्चन एग्जाम में आया है। मुंडीगक और सोर्तघोई है जो अफगानिस्तान में है, मुंडीगक और सोर्तघोई। तो यानी कि अगर इसके पूरे विस्तार को हम देखें तो मैं अच्छे तरीके से बता सकता हूं कि नॉर्थ में हम मांडा देखते हैं जो जे एंड के में है, साउथ में हम दैमाबाद देखते हैं जो महाराष्ट्र में है, जब पूर्व की तरफ चलते हैं तो हम आलमगीरपुर देखते हैं यानी कि हमें उत्तर प्रदेश दिखता है। और जब हम पश्चिम की तरफ चलते हैं तो हमें आ, क्या बोलते हैं, सुतका केंजडोर दिखता है जो मकरान के तट पे है, आ, बिल्कुल ईरान और पाकिस्तान का बॉर्डर है आज के रूप में। और जब हम नॉर्थ वेस्ट की तरफ देखते हैं तो हमें सुरतघोई और मुंडिगक दिखते हैं जो कि अफगानिस्तान में है। तो अगर इसके पूरे पॉइंट्स को देखा जाए और इसके विस्तार को देखा जाए तो ये बहुत बड़े क्षेत्र में फैला हुआ था। और इसके कंटेम्प्रेरी civilization के बारे में अगर मैं आपसे बात कर लूँ, ठीक है, तो इसके कंटेम्प्रेरी civilization थे यानी समकालीन सभ्यता, ठीक है। समकालीन सभ्यता की बात करें तो मेसोपोटामिया या मोसोपोटामिया, मोसोपोटामिया की सभ्यता जो कि आप जानते हैं ईरान इराक की सभ्यता है, जिसको सुमेरिया भी बोला जाता है, ठीक है। ये एक पॉइंट था जो बड़ा इंपॉर्टेंट है, है ना। और एक था वांगहो रिवर की सभ्यता, है ना, या नील नदी, वांगहो रिवर की सभ्यता, वांग हो नदी, या जिसको पीली नदी की सभ्यता कहते हैं, येलो रिवर civilization ही बोलते हैं इसको, येलो रिवर civilization इसी को बोलते हैं, येलो रिवर civilization. ये कहाँ था? चाइना में, चाइना में, ठीक है। और इसी समय एक और सभ्यता मिलता है हमें मिस्र में, मिस्र की सभ्यता यानी नील नदी की सभ्यता, नील नदी की सभ्यता। तो ये येलो रिवर है या हुआंगहो नदी है, ये नील नदी है। और एक हमें मिला क्या अपना indus valley civilisation, और एक मिला हमें मेसोपोटामिया या टिग्रिस नदी, यहाँ पे टिग्रिस रिवर हम यहाँ पे लिख सकते हैं। तो ये कुछ समकालीन सभ्यता थी जो कि indus valley civilisation के साथ में ही चल रही थी पूरे दुनिया में, ठीक है। खास करके जो हमारे आसपास था, जिनके साथ हमारा व्यापारिक संबंध भी था, मेसोपोटामिया सबसे इंपॉर्टेंट है कि इनके साथ हमारा व्यापारिक संबंध सबसे ज़्यादा था और सबसे पुराने सभ्यता भी मानी जाती है मेसोपोटामिया का। The oldest civilization in the world is Mesopotamian civilization. इस बात को ध्यान रखिएगा, कभी भी अपना सभ्यता का नाम नहीं लीजिएगा। अपना सभ्यता भी इसके समकालीन थे, लेकिन अगर ओल्डेस्ट अमंग द ऑल होगा तो मेसोपोटामिया हो जाएगा, ठीक है। चलिए, तो जब इन, इन सभ्यताओं की बात करते हैं जिनकी बात आप लोगों ने देखा देखा अभी, तो उनके हिसाब से हमारा जो सभ्यता था वो बहुत विशाल था, सबसे विशाल था, लगभग त्रिभुजाकार था आकार में, लगभग त्रिभुजाकार आप यहाँ पे दिखाई दे सकता हो, लगभग त्रिभुजाकार था। और क्षेत्रफल इसका बारह लाख निन्यानवे हजार छह सौ किलोमीटर स्क्वायर में फैला हुआ था। और इतने बड़े क्षेत्र में दुनिया का कोई भी सभ्यता नहीं फैली हुई थी जितने बड़े क्षेत्र में ये indus valley civilisation फैला हुआ था, बारह लाख निन्यानवे हज़ार छः सौ किलोमीटर स्क्वायर। और ये एग्जाम का क्वेश्चन बना है, समझ लीजिए। और अभी उत्खनन चल रहा है, काफ़ी उत्खनन बाकी है। हमारे यहाँ तो चलो कुछ ना कुछ हम करते रहते हैं, लेकिन मैक्सिमम साइट जो आज का पाकिस्तान हमारे पास है, सॉरी दुनिया में जो आज का पाकिस्तान है, तो हमारा जो indus valley civilisation उसका मैक्सिमम साइट उन्हीं के पास है, है ना। तो जो उनके पास है तो अब वो तो खुद अपना खाना खाने के लिए बेचैन है, तो कहाँ से खुदाई करवाएगा, अपने लोगों को खाना खिला ले अच्छा से जो इमरान खान साहब है। तो इस वजह से हम ये ज़्यादा आशा नहीं रख सकते हैं कि पाकिस्तान इसमें बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट दिखाएगा, क्योंकि वो उनके कंसर्न का भी बहुत ज़्यादा नहीं दिखता मुझे। एजुकेशन एजुकेशन से बहुत लेना देना उनका नहीं होता है अमूमन। लेकिन भारत के पास जो है उसकी चीज़ें चल रही हैं, उसका पूरा प्रोसेस तेज़ी में हमेशा होते रहता है। तो भौगोलिक विस्तार आप देख रहे हैं कि बारह लाख निन्यानवे हज़ार छः सौ किलोमीटर स्क्वायर में है और त्रिभुजाकार है, और नॉर्थ ईस्ट साउथ वेस्ट हमने सब दिखा दिया। अब इसको थोड़ा सा आ, क्या बोलते हैं, हम एक फोटो के साथ देखें तो आपको ज़्यादा अच्छे तरीके से समझ में आएगा। इसको अच्छे तरीके से देखिए, एक फोटो के साथ हम आपको दिखाते हैं। देखिए यहाँ पे अगर आप देखते हैं तो देखो ये मांडा है, ठीक है, मैं यहाँ पे आ, वो ले लूँ, देखो ये मांडा है, ठीक है, मांडा है, ऊपर में आपको दिख रहा होगा ये मांडा है। और <clears throat> यहाँ पे देखिएगा ये यहाँ पे राखीगढ़ी और ये यूपी का ये आलमगीरपुर का इलाका है, यानी कि यहाँ पे मैं आलमगीरपुर लिख देता हूँ, ठीक है, आलमगीरपुर, आलमगीरपुर है ये, ठीक है, आलमगीरपुर है ये। यहाँ पे देखो सुतकंज डोर है, जो बिल्कुल ही आप देखो ईरान और पाकिस्तान के बॉर्डर पे, ये देख रहे हैं ना, ये जो ये ऐसा बन रहा है ना, ये पाकिस्तान का है नक्शा, ठीक है, ये जो यहाँ पे बन रहा है, तो ये बिल्कुल देखो ईरान और पाकिस्तान के बिल्कुल बॉर्डर पे है, सुतका कंजडोर और सुतका, ठीक है, ये दोनों। उसके बाद आप देखते हैं नीचे में हमारा दैमाबाद का इलाका है, जो महाराष्ट्र में है, दैमाबाद, दैमाबाद का इलाका है जो कहाँ है, महाराष्ट्र में है। और नॉर्थ ईस्ट में देखिए यहाँ पे मुंडीगक आपको दिखाई देगा, देखो यहाँ पे नॉर्थ वेस्ट में मुंडीगक दिख रहा है ना, ये नॉर्थ वेस्ट यानी आप, आप अफगानिस्तान का पूरा इलाका है। तो ये इस तरीके से फैला हुआ है। और इस मैप में आप एक बात देखेंगे, ये देखो हड़प्पा है, रावी नदी के किनारे हड़प्पा है। ये क्वेश्चन एग्जाम में कितने बार पूछा है। ये देखिए आप मोहनजोदारो है, जो सबसे बड़ा साइट है indus valley civilisation का, the biggest site of Indus valley civilization Mohenjodaro, कितने बार क्वेश्चन पूछा है। और किस नदी के किनारे है, इंडस के। और इंडस नदी के किनारे देखिए दुनिया भर के साइट्स हैं। और ये ये इंडस है। आप यहाँ पे थोड़ा सा मैं आपको अगर कलर दूसरा कर दूँ तो आपको शायद ज़्यादा अच्छे से दिखाई देगा, ठीक है। मैं दूसरा कलर कर देता हूँ, हल्का कलर, ताकि आपको दिखाई दे, बिल्कुल हल्का कलर, ठीक है। देखिए ये इंडस है और जितने भी नदियां आपको दिख रहा है सब इंडस की ही सहायक नदी है, आपको दिखाई दे रहा होगा, मैंने ज्योग्राफी पढ़ा दिया है। तो आप यहाँ पर देखिएगा इंडस में दुनिया भर के साइट्स है, चाहुंदारो है, कोटदीजी है, मोहनजोदारो है, दुनिया भर के है, बेनीवाल है, अमरी है, ठीक है। आ, आ, उसके बाद बहुत सारे साइट्स हैं जो कि आप यहाँ पे देख रहे हैं। अगर आपने वो फिल्म देखा होगा मोहनजोदारो ऋतिक रोशन का, तो वो अमरी से मोहनजोदारो जाते हैं, अमरी से मोहनजोदारो जाते हैं आ, अपने सामान को बेचने के लिए, ये भी बात आप जानते हैं। तो ये यहाँ पे देखिएगा, और ये किस तरीके से त्रिभुजाकार है वो भी आप देख लीजिए, ऐसे है, है ना। तो ये भी बात आप ध्यान में रखिएगा, ये भी एग्जाम का क्वेश्चन बना है। और indus valley civilisation का ये साइट्स हैं, कालीबंगा है, राखी गढ़ी है, बनवाली है, बहुत सारा रोपड़ है पंजाब में, बहुत सारे हैं। मतलब इसको अगर मैं पढ़ना शुरू कर दूँ ये भी बहुत सारा समय हमारा निकल जाएगा, ठीक है। तो indus valley civilisation की साइट्स को आप लोगों ने देख लिया है, इसको अच्छे तरीके से एक बार और देखिएगा, पढ़िएगा और अपने एग्जाम का क्वेश्चन जरूर सॉल्व करेंगे। अब देखते हैं कि indus valley civilisation का स्वरूप कैसा था, हड़प्पा सभ्यता का स्वरूप कैसा था। तो इसे हड़प्पा सभ्यता भी कहते हैं, क्यों कहते हैं ये बात मैंने आपको बता दिया, तो इसको बताने की जरूरत नहीं है। ये अर्बन civilization था, यानी कि शहरी सभ्यता थी, ये इसकी सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट थी। और एग्जाम का क्वेश्चन पूछा है कि ये शहरी सभ्यता थी, मतलब ये कि अगर मैं 2500 को ही एक शुरुआत मान लूँ कि 2500 साल पहले indus valley civilisation की शुरुआत हुई थी, तो आप जानते हैं कि ये किस तरीके से काउंट होता है, पच्चीस सौ, पच्चीस सौ उनचास और ऐसे करके एक पे आएगा। तो इसका मतलब है कि इसमें हम जोड़ देंगे क्या, अभी क्या चल रहा है हमारा 2022 चल रहा है, तो अगर इसको ऐड करते हैं तो दो और दो पाँच और दो चार, यानी पैंतालीस सौ बाईस साल, चार हजार पाँच सौ बाईस साल पुरानी सभ्यताओं की बात कर रहे हैं। और लगभग 4500 साल पहले हम शहर में रहते थे। मैं अपनी बात या हम सब की बात इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि हम पाकिस्तान, भारत और बांग्लादेश को सबको इंक्लूड कर लिया हूँ, तो इस वजह से आप उस, उस नज़र से हमें देखना शुरू करेंगे, ठीक है। तो हम कहाँ रहते थे? शहर में। मतलब ऐसे समझो कि जो अंग्रेज हमारी, मतलब आप समझ रहे हैं ना कितना वो आ, छोटे लोग हैं, कितना गरीब लोग हैं आ, इन इन मामलों में, कि जब हम शहर में रहते थे, जब हम व्यापार वाणिज्य करते थे, जब हम लिपियों की बात करते थे, उस समय वो लोग आ, मुझे लगता है कि जंगलों में भी रहते थे कि नहीं पता नहीं, वहाँ पर उन लोगों का उद्भव भी हुआ था कि नहीं हुआ था, एक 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 देश के रूप में भी वो थे कि नहीं थे, मतलब आप समझ लीजिए। और हमको आके क्या कहते हैं कि तुम लोग गरीब हो, गुलाम हो, मेंटल गरीब भी बोलते हैं, गुलाम हो। दरअसल हम गुलाम या गरीब इसलिए है क्योंकि हम हमारी अपनी आ, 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 जो एक चाहत है ऊपर उठने की वो ना हो रही है, लेकिन हमारा पृष्ठभूमि ऐसा नहीं है। हमारी पृष्ठभूमि हमें बार बार धक्का दे रहा है कि तुम ग्रेट थे, तुम ग्रेट हो, लेकिन बस हम सीख नहीं रहे हैं, ठीक है, हम सीख नहीं रहे हैं। मैं तो हमेशा कहता हूँ अपने स्टूडेंट से और अपने दोस्तों के बीच में कि बनाने वालों ने इतिहास से बेहतर सब्जेक्ट बनाया ही नहीं है। मतलब इतिहास से बेहतर सब्जेक्ट बना ही नहीं सकते हैं। किस लिए? क्योंकि दो तरीके की बातें होती। एक तो आप जानते हैं कि हमारे पीछे क्या चल रहा था और उससे आप सीखते हैं, और दूसरा किन चीज़ों के करने से उसका रिजल्ट क्या होता है। ये दोनों अलग-अलग बातें हैं। अगर हम कोई बात, कोई चीज़ करते हैं और इतिहास में वो पहले हो चुका होता है और उसका रिजल्ट हम देखते हैं, तो क्यों ना हम उसको अलग तरीके से करें ताकि रिजल्ट सेम ना आए। मतलब कोई गलती किया उसका रिजल्ट हमें भुगतना पड़ा तो हम फिर उससे वही गलती क्यों करें। तो इतिहास अगर हम जानेंगे तो हमें ये चीज़ समझ में आएगी। एक और दूसरा, हम कितने डेवलप थे, हम कितने मजबूत थे, हम कितने वैभवशाली थे, हम कितने संपन्न थे, ये बात हमें तभी पता चलेगा जब हम अपने इतिहास की तरफ मुड़ के देखेंगे। इतिहास की तरफ मुड़ के देखना और इतिहास में जीना, इस दोनों में अंतर होता है। हमें इतिहास में जीना नहीं है, हमें वर्तमान में जीना है, इतिहास के से अपनी शक्ति लेकर के, इतिहास से अपना आत्मविश्वास लेकर के। और ये आत्मविश्वास भरता है कि हम शहर में रहते थे, हम शहर में रहते थे, हम कांसे का प्रयोग करते थे। कांसे का प्रयोग जब दुनिया मिट्टी भी आ, समझ में नहीं आता था उनको, उस समय हम कांसे का प्रयोग करते थे। हम 4500 साल पुरानी बात कर रहे हैं। हम शांतिमूलक थे, हमने कभी, हम आज भी शांतिमूलक है। हमारे धरती पे बौद्ध और जैन जैसे लोग जन्म लिए, बाद में आकर के महात्मा गांधी जैसे लोग, तो हम ऐसे धरती वाले लोग हैं। तो हम शांतिमूलक थे और अभी भी शांतिमूलक ही हैं, तब तक जब तक कि कोई हम पे, समझ में आ रहा है ना। तो इस बात को समझिएगा। तो हम शहरी सभ्यता थे, कांस्ययुगीन सभ्यता थी और शांतिमूलक थी। कांस्ययुगीन ब्रॉन्ज एज का मतलब होता है कांसे का प्रयोग हम सबसे ज्यादा करते थे। यहाँ पे एक बात समझ लीजिए कि ये लोग लोहे के प्रयोग के बारे में नहीं जानते थे, है ना। लोहे का प्रयोग, लोहे का प्रयोग नहीं करते थे, प्रयोग नहीं करते थे। इसको आप अच्छे तरीके से समझ लीजिए। ये एग्जाम का क्वेश्चन बना है कि लोहे का प्रयोग नहीं करते थे, कांसे का प्रयोग करते थे। और कांसे की मूर्ति की पूरे जो डांसिंग गर्ल है वो पूरे दुनिया का सबसे विख्यात और सबसे ज़्यादा एडमायरेबल वो इस मूर्ति है। समझ रहे हैं ना, इस बात को समझिएगा। आप कभी भी जाइएगा किसी म्यूजियम में तो आपको दिख जाएगा वो, ठीक है। चलिए अब देखते हैं कि किस तरीके का जीवन था उनका, ठीक है। जो कि बात हम लोगों ने पहले कहा कि हड़प्पा और मोहनजोदड़ो दोनों इसकी राजधानी थी। जुड़वा हिंदी इंग्लिश दोनों में लिखा हुआ है बेटा, और नोट्स भी आपको हिंदी इंग्लिश दोनों में मिलेगा, तो आप परेशान नहीं होंगे, ठीक है। तो ये जुड़वा राजधानी थी, यानी कि ट्विंस कैपिटल था हड़प्पा और मोहनजोदड़ो दोनों, किसका, indus valley civilisation का, ठीक है। चलिए, हड़प्पा सभ्यता व्यापार और वाणिज्य पे ज़्यादा ध्यान देती थी, व्यापार और वाणिज्य की सभ्यता थी, लड़ाई झगड़े की सभ्यता नहीं थी।
किसी भी क्षेत्र को अपने में मिला लेने वाली सभ्यता नहीं थी, तलवार के बल पे चीजों को जीतने वाली सभ्यता नहीं थी हड़प्पा सभ्यता। इस बात को आप अच्छे तरीके से समझिएगा, बिल्कुल ही अहिंसावादी सभ्यता थी, इसको भी आप समझ लीजिएगा। और तब हम फल फूले हैं। एक बात और ध्यान रखिएगा कि जहाँ भी अहिंसा होगा वहाँ पे व्यापार होगा, वहाँ पे मानव का विकास होगा, लेकिन जहाँ पे हिंसा होगा वहाँ पे ना मानव का विकास होगा ना व्यापार होगा। उदाहरण के लिए सीरिया देख लीजिए, यमन ले देख लीजिए, या फिर आप मध्य जो कंट्रीज है उसकी बात कर लीजिए, हमारा पड़ोसी पाकिस्तान देख लीजिए, या फिर हमारे अंदर ही अगर भारत के अंदर ही बात करें तो बाहर भारत के अंदर ही देख लीजिए, वैसा हर क्षेत्र जहाँ पे हिंसा की बात की गई, लड़ाई झगड़े की बात की गई, वो क्षेत्र डेवलपमेंट में पीछे रह गया। लेकिन जहाँ पे अहिंसा की बात की गई वो डेवलपमेंट में आगे रहा, मानव के डेवलपमेंट में भी और कैपिटल डेवलपमेंट में भी, यानी कि पैसे में भी आगे बढ़ा और इंसानों की सोच और इंसानों की डेवलपमेंट भी हुई। तो देश के अंदर भी वही बात है और दुनिया में भी वही बात है। इस बात को समझिएगा अच्छे तरीके से, ये कंसेप्ट हमेशा अपने मन में रखिएगा। जहां अहिंसा होगा वहीं पे व्यवहार होगा, वहीं पे बात होगी, वहीं पे विकास होगा। चलिए आगे बात करते हैं। शासन वणिक वर्गों के हाथ में था, ऐसा माना जाता है। देखो इसको मैं जो लिखा हूं ना, ऐसा नहीं है कि एकदम डिटो मैंने जो लिख दिया वो बिल्कुल सही है। मैंने किताबें पढ़ी है, एनसीईआरटी हमें जो बताती है वो सारी बातें हैं, लेकिन ये सब अनुमानित है। वहाँ किताबों में अच्छे तरीके से लिखा हुआ है कि संभवतः, देखिए क्या लिखा हुआ वो बताता है, संभवतः शासक जो थे वो वणिक थे, यानी व्यापारी थे। और जब शासक व्यापारी होगा तो शहरों का निर्माण होगा, जब शासक व्यापारी होगा तो व्यापार फलेंगे फूलेंगे, और शासक व्यापारी होगा तो मानव का भी विकास होगा। इस बात को अच्छे तरीके से समझिएगा। लेकिन जब राजा रानी की बात होती है तो वो तो अपना क्या बोलते हैं उसको, छड़ी घुमा करके शासन करते हैं, तो वहाँ डेवलपमेंट की बात आप कहाँ कर सकते हैं। मध्ययुगीन हमारे देश में पढ़ाया जाता है तो मध्ययुग में अकबर के कुछ काल को बेहतर काल माना जाता है, बाकी कालों में तो मुझे नहीं लगता है कि मानव का विकास में इतना काम हुआ है। चलिए ठीक है, आगे बात करते हैं। नरेश का अस्तित्व नहीं मिला है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, आप इसे पढ़े ना पढ़े, आप बस ध्यान रखिए कि ये जुड़वा राजधानी थी और वाणिज्य व्यापार के ऊपर में ज्यादा काम होता था। इस बात को अच्छे तरीके से समझिएगा। चलिए एग्जाम के क्वेश्चन का सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट कि हड़प्पा सभ्यता किस लिए सबसे ज्यादा जाना जाता है, तो अपने टाउन प्लानिंग के लिए जाना जाता है। हिंदी इंग्लिश दोनों में लिखा हुआ मिल जाएगा बेटा, परेशान आप लोग नहीं होंगे। हड़प्पा सभ्यता अपने टाउन प्लानिंग के लिए जाना जाता है, यानी कि नगर योजना के लिए हड़प्पा सभ्यता जाना जाता है। नगर योजना कैसी थी अगर वो मैं बताऊं तो देखो यहाँ पे लिखा हुआ है नगर योजना, ठीक है। कैसे थी नगर योजना तो मैं आपको थोड़ा सा बता दूं यहाँ पे मैप पे बना करके। देखो मान के चलो ये नदी है, ठीक है, ये क्या है, कोई नदी है। तो जितने भी नगर आप दिखेंगे ना, या फिर इसके ट्रिब्यूटरीज है, मान के चलो ये ट्रिब्यूटरीज है नदी की, ठीक है, ये इसके यहाँ पे ट्रिब्यूटरीज है, हो सकता है इसके ट्रिब्यूटरीज ये हो, ठीक है, तो ये सारे नदियाँ हैं, ठीक है, एक तरीके से बताता हूँ मैं, और आपको टाउन प्लानिंग हमेशा के लिए याद रह जाएगा, हमेशा के लिए, ठीक है, ध्यान रखना हमेशा के लिए। तो जितने भी शहर बनेंगे ना वो कुछ इस तरीके से बनेंगे, शहर ऐसे बसेंगे, यानी कि नदियों के किनारे शहर बसाए जाएँगे, नदियों के किनारे शहर बसाए जाएँगे। आज भी आप देखिएगा पूरे दुनिया में और भारत में भी जितने भी शहर हैं, मैक्सिमम शहर नदियों के किनारे हैं, मैक्सिमम, जैसे बनारस, पटना, मैं आपको दिल्ली, कितने बड़े शहर, लखनऊ, जितने शहर के नाम लीजिए आप, आप, आप नाम लीजिए, आप हैदराबाद मूसी नदी, आप नाम लीजिए, आप लाहौर रावी नदी, तो आप नाम लीजिए सारे शहरों का। आप वॉशिंगटन चले जाइए, आप न्यूयॉर्क चले जाइए, आप टेम्स नदी के किनारे आप देखेंगे, इंग्लैंड चले जाइए, आप आ, क्या बोलते हैं, आ, आ, इटली में चले जाइए, जितने भी बड़े बड़े शहर जहां भी आप देखेंगे, मॉस्को चले जाइए, मॉस्कोवा नदी, तो वो नदियों के किनारे शहर का निर्माण होता है। इसके पीछे कारण क्या है? इसके पीछे दो तीन कारण है। एक तो हमारा सबसे इंपॉर्टेंट कारण है कि हमारा पानी मिल जाता है हमें जीवन, और पान जल ही जीवन है, आप जानते हैं, तो हमें पानी मिल जाता है। और दूसरा पॉइंट है, पानी मिल जाने से इंसानों की डेवलपमेंट ज़्यादा होती है, खेती बाड़ी होगी, सब कुछ होगा। एक दूसरा ट्रांसपोर्टेशन हो जाता है, यानी कि अगर व्यापार अधिशेष हो रहा है तो व्यापार के लिए ट्रांसपोर्टेशन हमें मिल जाता है, तो वो दो पॉइंट हो गया। और नदियों का बहुत सारे डेवलपमेंट की बात होती है। तो ये एक बात ध्यान रखिएगा कि आधुनिक काल में भी और पहले में भी हमेशा नद-, नदियों के किनारे ही बस्तियां बसाई जाती थी, नदियों के किनारे ही शहर बसाए जाते थे। तो एक पॉइंट हो गया। दूसरा पॉइंट यहाँ पे देखिएगा, जैसे यहाँ पे मैंने एग्जांपल दिया हड़प्पा रावी नदी के किनारे, मोहनजोदड़ो सिंधु नदी के किनारे, और ये एग्जाम का क्वेश्चन है, कई बार बना है, तो इसको बात ध्यान में रखिएगा। भी भी आई है दोनों के दोनों। चलिए आगे, नगर दो स्तर का था। नगर क्या था? दो स्तर का। ऊपरी शहर दुर्ग में था और निचली शहर को किलेबंदी नहीं की जाती थी, ऊपरी शहर को किलेबंदी की जाती थी। चलिए, नगर जाल की तरह व्यवस्थित था। अब यहाँ पे आ, मैं कुछ बातों को पढ़ने से अच्छा है कि मैं समझा दूं थोड़ा सा बोर्ड पे बना करके नगर को, और फिर मैं आपको दिखा भी दूंगा फोटो। देखिए, मान के चलो कि एक नगर है, तो नगर कुछ इस तरीके से बसा हुआ था। ये समझ लो सड़क है, ठीक है, और सड़कें एक दूसरे को समकोण पे काटती थी। ये सड़क है, ये क्या है? ये सड़क है, ये क्या है? एक सड़क है, एक सड़क है, और ये एक सड़क है, और ये मेन सड़क है, इससे लगा हुआ सड़क है। फिर इस सड़क को इससे जोड़ सकता है, इस सड़क को इससे जोड़ सकते हैं, इस सड़क को इससे जोड़ सकते हैं, कहीं कहीं बिल्कुल सीधे सीधे आप सड़क निकल सकता है, ठीक है। तो ये इस तरीके से सड़कें थी, ठीक है ना, समझ में आ रहा है ना।
ये बात यहाँ पे ऐसे समझ लीजिए। चलिए ठीक है, अब अगर ये सड़कें थी यहाँ पे कुछ इस तरीके से आप सड़कों को देख सकते हैं, ठीक है। अब फिर घरों का निर्माण कैसे था? घरों का निर्माण को दूसरे कलर से लेते हैं। देखो घरों का निर्माण सड़क के किनारे होता था, सड़क के किनारे घरों का निर्माण होता था, सड़कों के किनारे, सड़कों के किनारे घरों का निर्माण होता था। ये देखो इस तरीके से घरों का निर्माण होता था, इस तरीके से, ठीक है, इस तरीके से घरों का निर्माण होता था, ध्यान रखिएगा आप। अब सड़क के किनारे घरों का निर्माण हो रहा है, ये बात आप समझ में आ रहा है आपको। और सड़कें एक दूसरे को समकोण पे काटती थी, यानी कि 90 डिग्री का एंगल बनाती थी। अगर आप मैथ में थोड़ा सा भी अच्छे हैं और 90 डिग्री के एंगल आपको समझ में आता है तो आपको समझ में आ जाएगा कि हम क्या बताना चाह रहे हैं, ठीक है। सड़क के किनारे घर है और देखिए 90 डिग्री पे कैसे एक दूसरे को काट रही है, काट रही है 90 डिग्री, देखो ये 90 डिग्री है। तो सड़कें एक दूसरे को 90 डिग्री पे काटती थी, सड़क के किनारे घर बसा हुआ था। और ये पैटर्न कुछ ग्रिड जैसा नहीं दिख रहा है, जाल जैसा पैटर्न। तो पैटर्न कैसा था? ग्रिड पैटर्न था, यानी कि जाल के जैसा पैटर्न था। इसको अगर मैं जाल के जैसा और अच्छे से बना लूँ तो मान के चलो ये सड़क है, ये सड़क है, ये सड़क है, ये सड़क है, फिर इसको ऐसे काट दिया, ऐसे काट दिया, ऐसे काट दिया, नीचे एक सड़क कर देता हूँ, इसको ऐसे काट दिया, ऐसे काट दिया, ऐसे काट दिया। तो ये एक ग्रिड पैटर्न आपको दिखाई दे रहा है, दे रहा है ना। तो ग्रिड पैटर्न है, या इसको चेस बोर्ड पैटर्न भी बोला जाता है। क्या बोला जाता है? चेस बोर्ड पैटर्न। ये भी एग्जाम का क्वेश्चन आया है तो इसको ध्यान में रखिएगा, चेस बोर्ड पैटर्न या इसको बोलते हैं ग्रिड पैटर्न, यानी जाल का जो एक पूरा का पूरा पैटर्न है उस पैटर्न से था। और मकान हमेशा सड़क किनारे थे, सड़क एक दूसरे को कैसे काटते थे? समकोण पे 90 डिग्री के एंगल पे काटते थे। और इस तरीके से शहरों का निर्माण था। अच्छा, ये शहर दो प्रकार के थे। एक था, मैं आपको थोड़ा सा, ये तो शहर हो गया, शहर का कैसा था ये देखो, मान के चलो ये शहर है तो क्या कर दिया कि ये ऊपरी शहर है, मान के चलो ये ऊपरी है, ऊपरी शहर, और ये है निचली शहर। तो मैक्सिमम शहरों में, मैक्सिमम कुछ एक शहरों को छोड़ दिया जाए तो मैक्सिमम शहरों में क्या देखा गया है कि इसके ऊपरी शहर को क्या किया गया है, किलेबंदी की गई है। ऊपरी शहर को किलेबंदी की गई, यानी कि चारों तरफ से घेर दिया गया, फोर्टिफाइड, जिसको फोर्टिफिकेशन कहते हैं, फोर्टिफिकेशन, और निचली को नहीं जोड़ा, घेरा गया है। तो इतिहासकार ये अनुमान लगाते हैं कि यहाँ पे व्यापारी वर्ग, व्यापारी या संपन्न वर्ग रहते थे, संपन्न वर्ग यहाँ पे रहते थे, और यहाँ पे मजदूर, मजदूर, किसान वर्ग, किसान वर्ग यहाँ रहते थे बिना घे, घेरे वाले में। और मजदूरों का पूरा का पूरा आ, क्या बोलते हैं, रैक मिला, बैरक मिला, आप जानते हैं जहाँ मजदूर रहते थे। दुकानें मिली हैं, ये भी बात आप जानते हैं। तो ये ऊपरी सड़क और ये नीचे, ये ऊपरी शहर और ये निचली शहर था। अच्छा, ऊपरी शहर और निचली शहर के बीच एक रास्ता था पतला सा, जो एक ऊपरी शहर और निचली शहर को क्या करती थी, जोड़ती थी एक दूसरे को। तो देखो यहाँ पे ये ऊपरी शहर और निचली शहर, ये लोग यहाँ जाएंगे आएंगे, लेकिन जो जाना आना होता था वो रिस्ट्रिक्शन के साथ था। अगर आपको फिल्म याद है मोहनजोदारो, तो उसमें जो नायक है ऋतिक रोशन, वो ऊपरी शहर यानी कि हीरोइन के पीछे पीछे ऊपरी शहर की तरफ जाना चाहता है, लेकिन वहां पर जानते हैं कि द्वारपाल उसको रोक लेते हैं, तो एक सील दिखाता है जो कि आइडेंटिटी होती है, तो फिर उसको एंट्री मिल जाता है जहां घोड़े से बचाता है। तो पॉइंट को अच्छे तरीके से समझिएगा, फिल्में भी देखिए आप लोग, फिल्म नहीं देखते हैं ये गलत बात है, फिल्म देखिए, फिल्म देखना बहुत जरूरी है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिएगा, अगर आप इस तरीके से ये जो एंट्री है इसको भी आप अच्छे तरीके से समझने की कोशिश कीजिएगा। तो शहर ऐसे बटा था। अच्छा, कोई कोई शहर ऐसा था जिसका दोनों शहर में फोर्टिफाइड किया गया था, कुछ कुछ शहर थे जिसमें तीन किलेबंदी थी। तो ये सारी बातें मैं बताया हूं, लेकिन बात ध्यान में रखिएगा कि मुख्य रूप से शहर जो है ना दो ही, ऊपरी और निचली शहर, और ऊपरी शहर को क्या किया गया था, किलेबंदी की गई थी, और निचली शहर को किलेबंदी नहीं। शहर जाल की तरफ फैला था, जिसके चेस बोर्ड पैटर्न भी बोलते हैं, और घर जो है ना सड़कों किनारे होती थी, सड़क एक दूसरे को समकोण पे काटती थी। ये सारी बातें मैंने आपको बताया, वही सारी बातें यहाँ पे हमने लिखा हुआ है, तो उसको लिखा हुआ एक बार पढ़ लेते हैं। देखिए, नगर दो स्तर का था, ऊपरी शहर दुर्ग, निचला शहर, ऊपरी शहर की किलेबंदी की जाती थी। नगरों के भवन जाल की तरह व्यवस्थित था, ये बात हमने बताया। बहुमंजिली, एक मंजिली, विशाल स्नानागार, अनाज रखने का कोठार, सार्वजनिक भवन आदि इसके प्रमुख क्या थे, भवन थे। चलिए ठीक है, सड़क एक दूसरे को समकोण पे काटती थी, पूर्व से पश्चिम और उत्तर से दक्षिण। कहने की जरूरत नहीं, अगर ऐसे ऐसे हुआ तो समकोण ही हो गया, ठीक है। सड़क किनारे पक्की नालियां, हाँ ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, पक्की नालियां और गड्ढे का निर्माण किया गया था कि नालियों से जो भी आ, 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 क्या बोलते हैं गंदा हो वो बाहर निकाल करके और रखा जाए गड्ढे में। जैसे मान के चलो नाली है, मैं आपको अब तस्वीर दिखाता हूँ, ठीक है, इंग्लिश में लिखा हुआ है तो आप लोग स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, अपने आपको पीडीएफ भी मिल जाएगा, तो परेशान नहीं होना, ठीक है। मान के चलो ये देखो, ये हड़प्पा का, मोहनजोदारो का एक पूरा पैटर्न है, जो हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा शहर है, ठीक है। अब यहाँ पे शहर देखिए कैसा है, अमूमन आपको कुछ अंदाजा मिलेगा जो कि मैंने आपको बताया। थोड़ा सा मैं टाइम यहाँ पे ले रहा हूँ इसलिए क्योंकि आपके खोपड़िया में मैं चाहता हूँ कि चीज़ें अब चले जाएं, ठीक है। देखिए ये एक तरीके का लगता है कि जैसे कि फोर्टिफिकेशन किया गया है, एक तरीके का फोर्टिफिकेशन है, ठीक है, एक तरीके का। चलो ठीक है, ये यहाँ पे और शहरों को किस तरीके से बांटा हुआ है। अब देखिए शहर कैसे ग्रिड पैटर्न पे है, देखिए एक दूसरे को ये यहाँ पे, यहाँ पे आप देख रहे हैं, यहाँ पे, यहाँ पे सड़क है, यहाँ पे है, कुछ इस तरीके से पूरा का पूरा शहर। मतलब आपको धुंधला इसलिए दिख रहा है क्योंकि एरियल तस्वीरें हैं और एरियल तस्वीरें जो है ना जितना लिया गया उतना लिया गया। देखिए ये मोहनजोदारो का सबसे बेहतरीन नमूना है जिसको स्नानागार कहा जाता है, स्नानागार है ये सबसे बड़ी ये आ, आ, क्या बोलते हैं, भवन बोल सकते हैं, मतलब आर्किटेक्चर बोल सकते हैं, स्नानागार है। और स्नानागार के चारों तरफ कमरे बने होते थे ताकि कपड़े वगैरह बदलने के लिए और जो भी है। कहते हैं कि ये धार्मिक आयोजनों में यहाँ पे स्नान किया जाता था। अब जो भी आयोजन हो वो अलग बात है, लेकिन ऐसा होता था, ठीक है। चलिए ये है। अब यहाँ पर भी देखिए कितने पैटर्न से, कितने तरीके से ये सड़क है, कितने अच्छे तरीके से इसको व्यवस्थित करके बनाया हुआ है। तो ये आपका शहर का पूरा एरियल व्यू है जो कि टूटा फूटा सा है, इसलिए आपको बहुत अच्छा हद तक नहीं दिखता है, लेकिन अगर इसको आप गौर से देखेंगे तो आपको चंडीगढ़ याद आ जाएगा। जिस तरीके से चंडीगढ़ में सेक्टर कटा हुआ है ना, उसी तरीके से ये पूरा पैटर्न है। आप देख रहे हैं कितना खूबसूरत ऊपर से लग रहा है, टूटने के बाद भी कितना अच्छा लग रहा है। तो इतना डेवलप तरीके से शहरों का निर्माण किया गया था indus valley civilisation में। चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ये <clears throat> indus valley civilisation का वाटर सप्लाई है, जो मैंने कहा था कि नाली, तो आप देखिएगा ये वाटर सप्लाई नाली है। देखो किस तरीके से नालियां बनी हुई है, है ना, घरों से नाली निकलती है किस तरीके से। ये कुआं है, कुओं से नाली निकलती है। यहाँ पे देखिए ये नालियों, नाली ढका हुआ है, आप देख लीजिए ये ढके हुए नाली है। यहाँ पर आप देखिए घरों से नाली निकल रहा है, तो ये घर है पूरा। तो कहने का मतलब ये है कि नालियों का इतना बेहतरीन बंदोबस्त था indus valley civilisation का कि इसके लिए बहुत ज़्यादा फेमस है। दो तीन चीज़ों के लिए, एक तो नाली के लिए, इसके टाउन प्लानिंग के लिए और मुहरों के लिए indus valley civilisation बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए नाली क्या था कि हर घर में नाली की व्यवस्था थी और नाली जो है ना एक बड़े नाली से मिल जाता था और फिर बड़े नाली किसी नदी या किसी तालाब में जाकर के ख़त्म हो जाता था जहाँ पे गंदे पानी निकल जाते थे। अच्छा, साफ पानी के लिए अलग से नाली था, यानी कुआं से अगर पानी घर तक पहुंचेगा तो उसके लिए अलग नाली था, और गंदे पानी के लिए यानी कि शौचालय से, स्नानागार से अगर पानी निकलेगी तो उसके लिए अलग नाली था। अच्छा, हर घर में शौचालय और स्नानागार था, ठीक है। तो आप देखिए कितना मतलब आज नरेंद्र मोदी जी शौचालय और स्नानागार की बात करते हैं, आज हमारे प्रधानमंत्री और पूरी की पूरी सरकार जो है ना कहते हैं कि घर में शौचालय होना चाहिए, इससे पॉल्यूशन नहीं होगा। और आप समझिए पाँच हज़ार साल पहले हमारे पूर्वजों ने ऐसा शहर बना दिया, पाँच हज़ार साल पहले हमारे पूर्वजों ने ऐसा कलाकारी कलाकारी कर दिया कि शौचालय का निर्माण हर घर में होगा, कुएं पाए जाएंगे, नाली साफ पानी का अलग और गंदे पानी का अलग होगा, नालियों को ढका जाएगा जिससे बीमारी ना फैले, नालियों को साफ करके गड्ढे में दबाने के लिए आसपास में गड्ढा रख दिया जाता था जिससे बीमारी ना फैले। तो पॉल्यूशन पे कितना ध्यान रखा जाता था आप समझ लीजिए, जबकि उस समय पेट्रोल से चलने वाली गाड़ी नहीं थी, इंडस्ट्री जो है ना धुआं छोड़ने वाली नहीं थी, जो भी था वो और छोटे मोटे टाइप के कुटीर टाइप की इंडस्ट्री रहे होंगे। पाँच हज़ार साल पहले आप थोड़ी वायुयान के बारे में बात कर सकते हैं, आप बैलगाड़ी के बारे में बात कर सकते हैं, ठीक है। तो आप इसको डेवलपमेंट के हिसाब से समय के साथ डेवलपमेंट देखिए, और अगर समय के तालमेल के हिसाब से डेवलपमेंट देखते हैं तो आज भी जो पाँच हज़ार साल पहले की बात कर रहे हैं वो हमसे पाँच हज़ार साल आगे है, मतलब हम अभी तक वहाँ पहुँचे नहीं हैं। बहुत सारे हमारे देश में ऐसे शहर है जहाँ पे नालियाँ नहीं बनी है, छोटे छोटे कस्बों की बात करें, गाँव में नाली है ही नहीं।
नालियों का निर्माण करते तो नाली खुला रहता है, नालियों से पानी निकासी नहीं होती है। पॉइंट यहाँ पर समझने की कोशिश कीजिएगा कि कितने डेवलप लोग थे, अगर कंपैरिजन करो तो बहुत सारा डेवलप लोग थे। चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं। indus valley civilisation के बारे में हम लोग बात कर रहे थे। अब इसके आर्थिक जीवन यानी कि एग्रीकल्चर के ऊपर बात करते हैं कि इनके आर्थिक जीवन कैसा था। तो कृषि सिंधु क्षेत्रों में होती थी, अधिशेष उत्पादन होता था, गेहूं, जौ, चावल, मटर आदि फसलों का प्रमाण मिला है। गेहूं, जौ, चावल, चावल का प्रमाण कहाँ से मिला है? रंगपुर से चावल का प्रमाण मिला है, लोथल से चावल का प्रमाण मिला है। ये सब एग्जाम का क्वेश्चन है बेटा, ध्यान रखिएगा, मैं अभी बात करूंगा इस पे, ठीक है। चलिए, कालीबंगा से हलकुंड पाया गया है, ये भी एग्जाम का क्वेश्चन है। हलकुंड यानी कि जुते हुए खेत का प्रमाण कहाँ से मिला है? कालीगंडा से, का, कालीबंगा से। यहाँ पे लिख देता हूँ, जुते हुए खेत का प्रमाण, जुते खेत का प्रमाण, ठीक है। तो कालीबंगा से जुते हुए खेत का प्रमाण मिला है। अनाज के बड़े बड़े कोठार मिले हैं, वो हम आपको दिखा देंगे। और ये क्वेश्चन एग्जाम का है कि सबसे पहले कपास की खेती कहाँ, प्रमाण कहाँ मिलता है? तो हड़प्पा में मिलता है सबसे पहले कपास की खेती का प्रमाण। चलिए, ये इंग्लिश हिंदी दोनों में लिखा हुआ है। अब देखिए यहाँ पर आगे देखते हैं। देखिए ये जो आपको सामने में फोटो दिखाई दे रहा है ये कोठार का है। कोठार मतलब ग्रेनरी, मतलब कि जहाँ पे अनाजों को जमा किया जाता था, अधिशेष अनाज। अधिशेष अनाज का मतलब क्या होता है कि हड़प्पा सभ्यता वाले लोग अपने खाने से ज़्यादा अनाज का उत्पादन करते थे, और जब आप खाने से ज़्यादा अनाज का उत्पादन होता है तो कहीं ना कहीं जमा होता है, और वो जमा करने के लिए बड़े-बड़े कोठार बने होते हुए थे। हड़प्पा में भी कोठार मिला है और मोहनजोदाड़ो में भी कोठार मिला है, और कोठार एक दूसरे के पैरेलल में छः छः करके बारह बारह कोठार मिले हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है पॉइंट, समझिएगा। यानी कि न केवल खेती खाने के लिए कर रहा है, अधिशेष के लिए भी कर रहा है, और अधिशेष के लिए कर रहा है तो अधिशेष है तभी तो व्यापार होगा, और उसको जमा भी कर रहा है। मतलब आप समझिए कितनी बड़ी बात है कि अकाल के समय में कुछ वैसे समय में जब खेती ना हो पाए उसके लिए अनाज का प्रयोग किया जाएगा। तो ये सारे बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जब हड़प्पा सभ्यता के हिसाब से हम देखते हैं तो। चलिए आगे बात करते हैं पशुपालन। हड़प्पा सभ्यता में किस प्रकार के पशुओं का पालन होता था ये बात अगर देखते हैं तो देखिए भेड़, बैल, बकरी, गाय, भैंस, बक, कुत्ते, बिल्ली आदि पालतू पशु थे। हालांकि गाय का प्रमाण मुहरों पे प्रमाण मुहरों पर नहीं मिला है, ये क्वेश्चन एग्जाम का है, ठीक है, कि गाय का प्रमाण मुहरों पे नहीं मिला है। तो गाय का प्रमाण मुहरों पे नहीं मिला है, लेकिन भेड़, भेड़ का प्रमाण, बैल का प्रमाण सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा, ठीक है, मुहरे इसी की है सबसे ज्यादा। तो बैल का प्रमाण मिला, बकरी, कुत्ते, बिल्ली, कुत्ते के आप जानते हैं पैर मिला है ईंट पे। तो पशुपालन में ये हर चीज का। सुरकोटदा से घोड़े के अवशेष मिले हैं, हालांकि ये इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, लेकिन घोड़ों के बारे में नहीं जानते थे, घोड़ों के बारे में प्रचलित, घोड़ों के बारे में बारे में नहीं जानते थे या प्रचलन नहीं था। इसको ऐसे लिखते तो ज़्यादा अच्छा है, प्रचलन नहीं था, ठीक है, प्रचलन नहीं था ये शब्द अच्छा है। नहीं जानते थे ये बात तो मैंने लिख तो दिया है, लेकिन प्रचलन नहीं था ये शब्द सबसे अच्छा है, क्योंकि घोड़ों को लेकर के बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं दिखा है। कुबर वाले सांड जिसको हमने बैल कहा, इस सभ्यता का सबसे प्रमुख पशु था, सबसे प्रमुख पशु, और एक सिंगी गैंडा का बहुत प्रमुख ध्यान स्थान है इस सभ्यता में, समझ, यूनिकॉर्न का बहुत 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 स्थान है, इसको आप अच्छे तरीके से समझते हैं, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं इसके व्यापार के बारे में कि व्यापार किस चीज़ का होता था वो देखते हैं। सील जब हम आएंगे तो वहाँ पे हर चीज़ आप दिख जाएगा, ठीक है। किस किस से व्यापार होता था? मेसोपोटामिया से, मिस्र से, जिसे नील नदी की सभ्यता, बहरीन, बहरीन को दि, दिलमुन कहा जाता था, दिलमुन कहा जाता था। जो भी चीजें मैं यहाँ लिख रहा हूँ ना बेटा, उसको लिखना, क्योंकि आपके ये नोट्स में नहीं मिलेगा, जो पीडीएफ में जो मैं पढ़ा रहा हूँ उतना ही मिलेगा, ठीक है। तो जो मैं एक्स्ट्रा लिख रहा हूँ उसको भी आप अपने कॉपी में लिखेंगे। तो व्यापार किससे किससे होता था? तो मेसोपोटामिया से व्यापार होता था, मिस्र से होता था, बहरीन से होता था, इन सब जगहों से व्यापार होता था, ठीक है। यानी कि दिलमुन कहा जाता था बहरीन को, याद रखेगा। और मेलुहा, मेलुहा शब्द का प्रयोग किया गया है, मेलुहा, मेलुहा शब्द का प्रयोग किया गया है हड़प्पा सभ्यता के लिए, ठीक है। हड़प्पा सभ्यता के लिए मेलुहा शब्द का प्रयोग किया गया, ये बात ध्यान रखिएगा। चांदी कहाँ से आता था? तो चांदी ईरान, अफगानिस्तान से आता था। कीमती पत्थर जिसमें लाजर, लाजवर्द, जिसको लैपिस लाउली बोलते हैं इंग्लिश में, वो बहुत इंपॉर्टेंट था। अफगानिस्तान, ईरान, महाराष्ट्र आदि से आता था लैपिस लाउली यानी कि लाजवर्द। कांसे के लिए टीन अफगानिस्तान, हजारीबाग, बस्तर से, तांबा राजस्थान से मंगाया जाता था। तो ये कुछ जगह है जहां से व्यापार होता था, इस बात को हमने यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। एक, सिक्कों का प्रचलन नहीं था, सिक्के नहीं मिले हैं, लेकिन आदान प्रदान के लिए वस्तु विनिमय आदान प्रदान का सबसे प्रमुख साधन था। वस्तु विनिमय का मतलब क्या होता है? तो मतलब कि चावल लो और गेहूं दो, समझ रहे हैं ना, आ, चावल लो गेहूं दो। चाहे आप ऐसे समझ सकते हैं कि आ, कोई जो चीज़ हमारे पास नहीं है वो हम दे और जो चीज़ आपके पास है वो ले, एक, एक कंपेयर मतलब अनुपात में, तो फिर उसको उसी को वस्तु विनिमय प्रणाली कहते हैं। और आज भी गांव में ये चीज़ें अमूमन मैंने जब स्कूल में गांव में हम पढ़ते थे तो काफ़ी करते थे, अमूमन अभी भी चलते हैं। जैसे मैं चावल लेकर के चला जाता था या फिर मक्का मक्का लेके चला जाता था और बचपन में और स्कूल जाते हुए, और जो बेचने वाले हैं वो लाई, जिसको आप लोग लड्डू कह सकते हैं, है ना, तिल का लड्डू, वो देते थे।
या फिर नमकीन दे देते थे वो हमें खाने के लिए। तो ऐसा हम लोग करते थे काफ़ी। पेन का जो रिफिल है उसको ख़रीदने के लिए दादी जो है ना इतना सा अनाज दे देती थी और लेके चले जाते थे, क्योंकि पैसे की कमी थी, अनाज की कमी नहीं थी। इस बात को समझिएगा। जैसे कि मान के चलो घरों में अगर कोई नौकरी वाले हैं फिर भी उतना सैलरी तो था नहीं लोगों का पहले, तो पैसे की कमी थी लेकिन अनाज की कमी नहीं थी, क्योंकि अनाज पर्याप्त उपजता रहता था गाँव में। तो अमूमन अनाज के बदले सामान लिया जाता था, बर्तन या फिर हर चीज़। ये हम देख देख करके बड़े हुए हैं अपने गांव में, आप लोग भी जरूर देखे होंगे। तो आदान प्रदान वस्तु विनिमय के द्वारा होता था, इसी को वस्तु विनिमय कहते हैं कि वस्तु के बदले वस्तु। लाजवर्द मनी, लाजवर्द जिसको लैपिस लाउली कहते हैं, ये शासक वर्ग, शासक मतलब शासक वर्ग कहने का मतलब ये है कि जो संपन्न वर्ग हम कह सकते हैं, संपन्न वर्ग का सबसे प्रमुख पत्थर था। जैसे होता है ना कि आजकल हम आ, क्या बोलते हैं, नीलम पहन लेते हैं, पुखराज पहन लेते हैं और ये सब कुछ कीमती पत्थरों का बात करते हैं, हीरा की बात करते हैं। तो लाजवर्द उस समय बहुत इंपॉर्टेंट था। लाजवर्द जो होता था ना वो सबसे इंपॉर्टेंट पत्थर माना जाता था, सबसे महत्वपूर्ण पत्थर माना जाता था, जो अमीरों का एक, एक अमीर होने का एक प्रमाण था। ठीक है, चलिए। माप तौल, जो माप तौल था उसका मानक 16 का था, 16 का। और 16 के मापक मतलब 16, 32 या 2, 4 ऐसा जो 16 के ही आ, आ, अनुपात में मापतौल की बात होती थी। और अभी भी गांव में आप जानते हैं कि चीज़ें किस तरीके से चलता है, या फिर पहले अगर आपको थोड़ा सा भी ध्यान हो तो मैं आपको कुछ एग्जाम्पल दूं। 16 आना सच, 16 आना सच का मतलब 100%, 16 आना को सच कह दिया। देखो 16, 16, 16 आना सच, 16 आना को हमने क्या कह दिया, 100 के बराबर कर दिया। तो आप देखिए कि किस तरीके से प्रचलन है हमारे यहाँ, 16 आना, या जो 50 पैसे थे तो उसको 8 आना कहते थे, 8 आना, जो 25 पैसा होता था उसको 4 आना कहते थे। तो ये जो 16 और उसके जो अपवर्तनांक है या 16 और उसके जो गुणनफल है उसका प्रयोग काफ़ी हद तक, काफ़ी आज तक लगभग, अब तो क्या बोलते हैं, सिर्फ मुहावरों में रह गया है, लेकिन प्रयोग आप लोगों ने जरूर अगर 25 पैसे का, 50 पैसे का प्रयोग किया होगा तो 8 आना और 4 आना जैसे चीज़ें हम लोग के लिए बड़ा आसान था जब हम लोग बच्चे थे तो दादी देती थी 8 आना और 4 आना जैसे पैसे छोटे छोटे। ठीक है, चलिए। तो माप तौल का मानक 16 और उसके अपवर्तनांक का प्रयोग होता था। कांसे की डंडा, हाथी दांत वगैरह का पैमाना जो है ना, बाट आदि का प्रमाण मिला है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट ये है कि 16 के अपवर्तनांक में माप तौल की बात होती थी। चलिए, मेसोपोटामिया में सिंध को मेलुहा, मैंने आपको पहले भी कहा कि हड़प्पा सभ्यता यानी सिंध सभ्यता को मेलुहा और बहरीन को दिलमन कहा जाता था। मैंने आपको बताया कि बहरीन को क्या कहा जाता था, दिलमन कहा जाता था। चलिए ठीक है, आगे है, ये इंग्लिश में लिखा हुआ है, बहुत जरूरी नहीं है कि इंग्लिश हिंदी दोनों में हम यहाँ पे बैठ के करें। अब यहाँ पे देखिए जो ये है आपका लाजवर्द सील, ये सील है और ये लाजवर्द सील है, लाजवर्द पत्थर का बना हुआ सील है, बहुत महँगा होता है। और एक बात ध्यान रखिएगा, हर सील पे कुछ ना कुछ लिखा हुआ है, जो लिखा हुआ है वो पढ़ा नहीं गया, लेकिन हर सील पर कुछ ना कुछ लिखा हुआ है। देखो एक सिंगी है यहाँ पे, ये यहाँ पर भी एक सिंगी है, तो हर सील पे कुछ ना कुछ लिखा हुआ है। यहाँ पर देखिएगा आप गहने हैं जो उस समय व्यापार और वाणिज्य वगैरह किस तरीके के थे उसके हिसाब से बात करें तो देखिए गहनों का निर्माण किस तरीके से यहाँ पर देखिए, ये गले में पहनने के लिए इसको मनका कहा जाता है, मनका वीड्स, मनका वीड्स कहा जाता है। वो अभी भी समझते हैं, अभी भी आप राखी वगैरह या किसी चीज़ में कोई जो महिलाएँ पहनती है उसको गूंथ करके, तो इसको मनका कहा जाता है। देखो कितना ये मनका, और भी मनका हम आपको दिखलाएंगे, ये किस तरीके से मनके से माला बना हुआ है। अब ये पत्थर कीमती है, ये सस्ता है, ये मेरे पहचान की नहीं है, लेकिन हाँ ये ज़रूर है कि जो इस तरीके के माला था, जो कीमती पत्थरों का होता था, वो अमीरों के लिए था, गरीबों के लिए तो वो मिट्टी के मनके बनते थे, मिट्टी के मनके और मिट्टी के मनके से चीज़ें होती थी। देखो कांसे का बैंगल है, ठीक है, बैंगल है यहाँ पे देख लीजिए, ये सारे यहाँ पे पॉइंट्स आपको दिखाई दे रहा हो। ये देखो पैमाना है, मापने का पैमाना, जो मैंने आपको कहा कि पैमाना आ, मापने का, वो मापने का पैमाना है। तो ये पॉइंट्स आप अच्छे तरीके से देखिएगा, ये गहनों का ऑर्नामेंट्स है हड़प्पा सभ्यता से जो मिला हुआ है, खुदाई में जो मिला है वो, ठीक है। तो आप देखिएगा किस तरीके से कितने डेवलप थे लोग, कितना बेहतरीन तरीके से चीज़ों को बनाते थे। इस तरह का गहना अगर आपको मिलो तो एक नया हो जाता है और फैशन में लोग इसको पहनते हैं, आप भी खरीद करके बाजार से पहनिए। शिल्प और उद्योग, मैंने गहना वहना दिखा दिया, अब देखिए शिल्प और उद्योग के बारे में बात करते हैं तो आपको ज़्यादा समझ में आएगा। उद्योग विकसित अवस्था में था, जैसे कि वस्त्र उद्योग, बढ़ईगिरी, धातु उद्योग। आपने देखा बहुत सारे धातु उद्योग और पत्थर के काम वगैरह देखा, तो पत्थर का काम वगैरह बहुत ज़्यादा डेवलप था। कांसे के प्रयोग में कांसे की नर्तकी, ये सबसे इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में कई बार पूछा है कांसे की नर्तकी। तो कांसा हड़प्पा सभ्यता का सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है कांसा। कांसा का प्रयोग ही हड़प्पा सभ्यता को इतना ज़्यादा डेवलप बना जाता है, क्योंकि कांसे से आ, क्या हुआ, उसके कांसे के निर्माण से, चूंकि कांसा मजबूत होता है आप जानते हैं, तो उसे पेड़ काटने लगे, खुदाई होने लगा, खेती बढ़ गया, और खेती जब बढ़ गया तो अधिशेष उत्पादन होने लगा, तो व्यापार में बढ़ोतरी हुई और कांसों से गहनाएं भी बनाने लगे, बर्तन भी बनने लगे, मूर्तियां बनने लगी। तो कांसे जिस तरीके से आज हमारा लोहा, लौहयुगीन सभ्यता में हम लोग जी रहे हैं आज, आज भी, यानी कि जो बुद्ध काल से लौहयुगीन सभ्यता शुरू हुआ, लगभग बुद्ध काल से पहले से, लेटर वैदिक एज से से लेकर आज तक लौहयुगीन सभ्यता चली आ रही है। तो लोहा जिस तरीके से हमारे जीवन में इंपॉर्टेंट रहा है और आज भी है, उसी तरीके से कांसा इनके जीवन के लिए सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको समझिएगा। मकान पके हुए ईंटों से बनाई जाती थी, ये बात आप ध्यान रखिएगा। मोहनजोदड़ो से सूती कपड़ों का प्रमाण मिला है, ये क्वेश्चन एग्जाम में भी पूछा गया है कि कहाँ से सूती कपड़े का प्रमाण मिला था। मकान पके ईंट से बनते थे, चाक का प्रचलन था, चाक में आप देखिए दुनिया भर की चीजें बनाई जाती थी। और बर्तनों पे आप देखिएगा, बर्तनों पे ज्यामिति आकृति, वृक्ष वगैरह बनाए जाते थे। सोने चांदी और रत्नों के आभूषण बनते थे। लोथल मनका उत्पादन का स्थल था, मनका उत्पादन आपने देखा। मुहरे इस संस्कृति की सबसे प्रमुख कलाकृतियां है, मुहरे, मोहर, ठीक है। मोहर पे देवी देवताओं के साथ जानवरों की आकृतियां और गाय की आकृति वाली मोहर नहीं मिली है। जो बात हमने आपको पहले बताया कि गाय की आकृति वाली मोहर नहीं मिली है। मोहरी सेलखड़ी कांसे आदि की बनाए जाते थे। लोहे के प्रयोग के बारे में नहीं जानते, ये बात हमने आपको पहले बताया कि लोहे के प्रयोग के बारे में ये लोग नहीं जानते थे। और मोहरों के बारे में हमने सबसे पहले बताया, तो मोहर बड़ा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे मोहर देख लीजिए, कांसे की नर्तकी देख लीजिए और यहाँ पे आप देख लीजिए क्या मनका, और फिर सोने चांदी का गहना तो हमने आपको पहले दिखा दिया है। ये है कांसे की नर्तकी, दुनिया का सबसे फेमस कलाकृति है ये, इस बात को आप अच्छे तरीके से समझ लीजिएगा। हाँ, एक बात मैं आपको और बता दूं कि आप लोग जब इसे पढ़े तो कुछ कुछ पॉइंट्स जो अगर कुछ तस्वीरें आपको लगे कि देखना है तो आप उसे देखें। कैसे देखें, तो आप उसे मैप इंटरनेट पे जाकर के और हड़प्पा सभ्यता करके खंगालें और वहाँ पे आपको तस्वीरें दिख जाएंगी। तस्वीरों से क्या होगा कि पूरी सभ्यता आपको याद रह जाएगी। पॉइंट यहाँ पर यह है कि तस्वीरों से सभ्यता आपको क्या हो जाएगी, याद रह जाएगी। इसको आप अच्छे तरीके से समझ लीजिएगा। अब देखिए मोहरों को, देखिए सबसे पहले स्वास्तिक, स्वास्तिक का प्रयोग हमारे हड़प्पा सभ्यता में हुआ है। देखो ये स्वास्तिक का है, ठीक है, ये मनका है, बीड्स देख रहे हैं ना, गूंथने वाला, ठीक है। यहाँ पर देखिए मोरे, हाथी है, यहाँ पे बहुत सारे जानवरों का है, एक सिंगी है, बाघ है, बहुत सारे जानवर है यहाँ पे देख रहे हैं। और हर मोहर पे कुछ ना कुछ लिखा हुआ है, हर मोहर पे कुछ ना कुछ आपका लिखा हुआ है। ये क्या लिखा हुआ है आज तक पढ़ा नहीं गया है, उसके बारे में बात करेंगे। यहाँ पर देखिए ये जो मोहर आपको दिख रहा है ये पशुपति का है, ठीक है, ये मोहर पशुपति का है। हम हर चीज के बारे में बताएंगे, पशुपति के बारे में है, ये स्वास्तिक का है, और हर जगह पे जो लिखा हुआ वो आज तक पढ़ा नहीं गया। तो ये मोहरे है, इंपॉर्टेंट है सभ्यता के हिसाब से। अब चलिए धार्मिक जीवन की बात करते हैं। तो धार्मिक जीवन में हम क्या देखते हैं कि ये पृथ्वी यानी कि मदर गॉडेस का पूजा करते थे और पशुपति का पूजा करते थे। पशुपति का यहाँ पे देखिएगा जो मदर गॉडेस है ना, उसके गर्भ से पौधा निकलता हुआ दिखाई दिया है। और इतिहासकारों ने इसका वर्णन ऐसे किया है कि पृथ्वी को मदर माता मान लिया है, और चूंकि पृथ्वी हमें अनाज देती है तो उस तरीके से पृथ्वी को माँ बन करके, माँ बना करके मदर गॉडेस की बात कर रहे हैं। और आप जानते हैं कि हमारे सभ्यता में पृथ्वी को माँ ही कहा जाता है। तो ये भी बात बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसको आप अच्छे तरीके से समझिएगा कि स्त्री के यानी कि पृथ्वी देवी के रूप में स्त्री के गर्भ से निकलता हुआ पौधा मूर्तिकी का इस बात का प्रमाण है कि इसे उर्वरता की देवी कहा जाता है। और पृथ्वी जानते हैं कि उर्वरता की देवी भी है। पशुपति, जिसे हम आज शिव के नाम से जान लेते हैं, पशुपति का भी बहुत सारे मुहरे मिले हैं हमें, पशुपति का बहुत सारे मुहर मिले हैं। लिंग पूजा का प्रचलन था, यानी लिंग पूजा का भी प्रचलन होता था। नॉर्मली अगर एक तरीके से बात करें कि हड़प्पा सभ्यता किस तरीके की आ, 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 जो पूजा पद्धति थी या जो धार्मिक पद्धति वो कैसा था, तो प्रकृति के पूजक थे, जिसमें पेड़ पौधे हर चीज़ का पूजा करते थे, पीपल की पूजा करते थे, सांप की पूजा करते थे, हर चीज़ का, यानी कि प्रकृति की पूजा का प्रचलन था। यहाँ पे देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए, एक दूसरी बात है कि ठीक है प्रकृति की पूजा थी, पशुपति का मुहर मिला है, मदर गॉडेस की बातें हो रही है, लेकिन मंदिर का प्रमाण कहीं नहीं मिला है। और मंदिर का प्रमाण न मिलना उस सभ्यता का सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है। किस लिए? क्योंकि उस सभ्यता में आ, क्या बोलते हैं, वर्ग भेद नहीं दिखता है, मतलब आ, क्या बोलते हैं, विशेषाधिकार की जो एक कहानी है वो कम दिखाई देता है। क्योंकि मंदिर कहीं ना कहीं या जो भी पूजा स्थल होता है आज भी समाज में, या आज से पहले पीछे चले जाए सौ, दो सौ, हज़ार, दो हज़ार साल पहले, तो जो भी पूजा स्थल हुआ करता था हमेशा से वो शक्ति का केंद्र होता था। इस बात को मैं जो बोल रहा हूँ उसको बड़े गौर से समझिएगा। जो पूजा स्थल होता था ना, वो शक्ति का केंद्र होता था, और जो पूजा स्थल पे जो लोग होते थे वो कहीं ना कहीं सक, बहुत बड़े शक्ति को अपने अंदर प्रोसेस करते, अपने अंदर रखते थे। यानी कि वो इतने बड़े शक्तिशाली थे कि राजा भी उनकी बात को नहीं काटता था। इस बात को आप समझिएगा। आप देखिएगा, आप थ्री हंड्रेड फिल्म देखे होंगे जिसमें राजा भी जो है ना झुक जाते हैं मंदिर में जाकर के, तो राजा भी उनकी बातों को नहीं काटते थे। तो और इससे क्या हो गया कि समाज में एक विशेषाधिकार वर्ग पैदा होना शुरू हो गया, और जहां भी मंदिर, मस्जिद और या फिर जो भी पूजा स्थल था उसका जब बात आने लगी तो विशेषाधिकार वर्ग समाज को अपने तरीके से रूल करने लगा, और समाज न चाहते हुए उसकी बातों को मानने लगा, क्योंकि वो लौकिक बातें करने लगा। वो कैसा करने लगा कि तुम उस वहाँ जाओगे तो ऐसा हो जाएगा, ये नहीं करोगे तो ऐसा। अच्छा, कुछ हद तक चीज़ें ठीक है, for the regulation of human being कुछ हद तक धर्म और धर्म की जो आ, आ, क्या बोलते हैं नियम हैं वो बेहतर है, लेकिन जब ये इस, इन नियमों में कट्टरता आ जाती है, इन नियमों में एक एक रुकावट आ जाती है, बंद सा जाता है, तो समाज भी बंद जाता है, लोग भी बन जाते हैं, लोग का प्रोग्रेस भी बन जाता है। तो जरूरी है कि मंदिर या फिर जो भी पूजा स्थल है उस पर हम उतना ही बिलीव करें जितना कि वो हमें आत्मविश्वास दे। जहां भी हमें रोकने का काम करे वहां पे उसके बिलीव करना जरूरी नहीं है। इस बात को आप अच्छे तरीके से समझिएगा। तो यहाँ पे मंदिर का प्रमाण ना मिलना ये अपने आप में एक पॉजिटिव साइन है जिसको मैं पॉजिटिवली लेता हूँ, ठीक है। इस बात को आप अच्छे तरीके से समझिएगा धार्मिक जीवन में ये पॉइंट पक्का। चलिए, ताबीज का मिलना भूत भूत प्रेत में विश्वास को दिखता है, और स्वास्तिक चिन्ह जिसका हमने मुहर आपको दिखा था इसी सभ्यता से दिया हुआ, और ये क्वेश्चन अगर एग्जाम का बनेगा और बना भी है तो आप इसको टिक करके आएंगे और मैं आपको दिखाता हूँ। ये इंग्लिश में लिखा हुआ है, हिंदी इंग्लिश दोनों मिल जाएगा। देखिए यहाँ पर जो आपको तस्वीरें दिख रहा है इसमें ये मदर गॉडेस है, ठीक है, मदर गॉडेस की तस्वीर है। यहाँ पे आप देखिए ये पशुपति है यानी भगवान शिव है, और यहाँ पर भी देखिए ये पशुपति है। आप इनके बारे में अगर एनसीईआरटी अच्छे से पढ़ेंगे तो क्या लिखा हुआ है कि एक सील मिला है जिस पे एक, जिसके सर पे दो सींग है और योगी के मुद्रा में बैठा हुआ है। देखो योगी की मुद्रा में बैठा हुआ है ना, योगी के मुद्रा में बैठा हुआ है जिसके चारों तरफ जानवर है, मतलब देखो यहाँ पे जानवर है, बाघ है और ये है और वो है दुनिया भर के, और यहाँ पर कुछ लिखा हुआ है जो कि समझ नहीं आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो इसके सींग है और इसके चारों तरफ जानवर है, आप देख रहे हैं सांप भी है। तो कहीं ना कहीं इसे पशुपति कहा गया या प्रोटोशिवा, इंग्लिश में इसको कहा गया प्रोटोशिवा, प्रोटोशिवा कहा गया इंग्लिश में, पशुपति कहा गया हिंदी में, इस बात को समझिएगा। और इसे कहा गया शिव का प्रारंभिक रूप, जो वर्तमान में हम शिव जिन, जिनको मानते हैं उनका ही रूप कहा गया इनको। तो इस बात को भी अच्छे तरीके से समझिएगा कि हड़प्पा सभ्यता में ये सील एक नहीं एक हजार मिले हैं। और जब आप इंटरनेट वगैरह पे खंगालिएगा या कहीं देखने के लिए जाइएगा, अगर आप में से कोई दिल्ली में है तो मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि दिल्ली का जो नेशनल म्यूजियम है वहाँ जरूर जाइए, वहाँ पे आपको हड़प्पा सभ्यता का इतने सारे चीज़ मिलेंगे कि आप देख देख करके थक जाएंगे, ठीक है। तो ये चीज़ें आप ध्यान में रखेंगे ये, और ये मातृदेवी की तस्वीरें हैं, इसको भी आप ध्यान में रखेंगे। और स्वास्तिक तो हमने पहले भी दिखाया, अभी भी हम आपको दिखा रहे हैं कि स्वास्तिक का ये मुहर है जो कि हम लोगों ने धर्म के हिसाब से बात किया, मंदिर का प्रमाण नहीं मिला है। चलिए आगे बात करते हैं लिपि के बारे में। हड़प्पा सभ्यता की लिपि कैसी थी? तो देखो हड़प्पा सभ्यता की लिपि को हालांकि अभी तक पढ़ा नहीं गया है, इंग्लिश हिंदी दोनों में लिखा हुआ है, परेशान नहीं होना। लेकिन इसके लिपि को पिक्टोग्राफिक कहा जाता है। एग्जाम का क्वेश्चन बना है कि हड़प्पा सभ्यता की लिपि को क्या कहा जाता है, भाव चित्रात्मक, पिक्टोग्राफिक। और इसकी लिखावट कैसी थी तो थोड़ा सा मैं अपने तरीके से बता दूं और फिर दिखाऊंगा भी मैं तस्वीर भी। कुछ ऐसा था जैसे कि मान के चलो कि मैं यहाँ से लिखना शुरू करता हूँ, चलो यहाँ से लिखना शुरू करता हूँ, ये देखो लिखना शुरू किया, लिखना शुरू किया और फिर यहाँ नहीं आएगा, फिर यहाँ से लिखना शुरू कर देगा, ठीक है। और फिर ऐसा यहाँ नहीं, यहाँ से लिखना शुरू कर देगा, फिर यहाँ से लिखना शुरू हो जाएगा। मतलब ये है कि हिंदी उर्दू दोनों का मिलावट है, ठीक है, समझ में आ रहा है ना। हिंदी उर्दू, एक लाइन लेफ्ट टू राइट और एक लाइन राइट टू लेफ्ट, ठीक है, समझ में आ गया। और इस पद्धति को कहते हैं बस्ट्रोफेडन टेक्निक कहते हैं इसको, बस्ट्रोफेडन टेक्निक या बस्ट्रोफेडन स्क्रिप्ट कहते हैं। चूंकि ये भाव चित्रात्मक है, एग्जाम का क्वेश्चन यहीं से मिला है, बस्ट्रोफेडन हमको एग्जाम में क्वेश्चन नहीं मिला है, तो मैं आपको नहीं बताऊं, कहूंगा कि इसको इसको लेकर के आप बहुत परेशान हो। ये क्वेश्चन एग्जाम में मैं कितने बार सॉल्व किया हूं, आप भी सॉल्व करेंगे, ठीक है। चलिए अब देखते हैं कि मुहरों का क्या कहानी है, कहाँ कहाँ। देखो ये मुहरे हैं, और मुहरों पे देखो, ये मुहर है एक सिंगी का, तो यहाँ पे कुछ लिखा हुआ है, यहाँ पे कुछ लिखा हुआ है, यहाँ पे कुछ लिखा हुआ है, यहाँ पे कुछ लिखा हुआ है। देखो यहाँ भी एक सिंगी का मुहर, तो यहाँ पर भी कुछ लिखा हुआ है, ठीक है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पे कुछ लिखा हुआ है, यहाँ पे लिखा हुआ है, हर जगह आप देख रहे हैं कि कुछ ना कुछ लिखा हुआ है। यहाँ पर योगी की मुद्रा में बैठा हुआ है तो यहाँ पर भी कुछ लिखा हुआ है। तो मुहरों पे जो लिखा हुआ है वो पढ़ा नहीं गया है, पढ़ने की कोशिश जरूर की गई है लोगों के द्वारा, लेकिन अगर आप इंटरनेट पे खंगालेंगे तो कुछ कुछ चीज़ों का मतलब निकाला गया है, लेकिन पढ़ा स्पष्ट रूप से नहीं गया है। तो ये जो भी बातें हम बता रहे हैं वो, और जो भी बातें किताबों में लिखी हुई है वो, ये सारे के सारे बस एक तरीके का क्या है, अनुमान है। और अनुमान किसके ऊपर लगाया गया है, उत्खनन में प्राप्त वस्तुओं को देख करके। तो इस बात को बड़े ध्यान से देखिएगा, बड़े गौर से समझिएगा कि हड़प्पा सभ्यता के बारे में जो भी जानकारी हमारे पास है वो एक्सकेवेटेड जो ऑब्जेक्ट है उसके जो पूरा का पूरा व्याख्या है उसके ऊपर में है। एक्सकेवेटेड ऑब्जेक्ट का मतलब होता है उत्खनन में प्राप्त हुई वस्तुओं का व्याख्या करके और इस तरीके से बातें लिखी गई है indus valley civilisation के बारे में। पढ़ा हुआ नहीं गया है लिपि में, तो अगर लिपि पढ़ा हुआ मिल जाए तो हो सकता है कि बहुत सारी बातें चेंज हो, बहुत सारी बातें एज इट इज़ रह जाए और बहुत सी नई बातें ऐड हो जाए। ये बात बिल्कुल संभावना है, संभावना नहीं है, ऐसा होगा ही, क्योंकि आप जानते हैं कि जब चीज़ें कुछ अनुमान में होती है तो अनुमान कुछ गलत होते हैं, कुछ सही होते हैं और कुछ नई चीज़ें उसमें इंक्लूड भी होते हैं, ये बात तय है। तो ये लिपि है जिसको आप अच्छे तरीके से देखिएगा। आप एग्जाम का क्वेश्चन लिपि से आए हैं कि पढ़ा नहीं गया है और भाव चित्रात्मक है लिपि, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं, सामाजिक जीवन कैसा था हड़प्पा सभ्यता का। तो समाज की इकाई परिवार समाज की इकाई थी, परिवार सब एक साथ रहते थे, माता की प्रधानता थी, ऐसा अनुमानतः कहा जाता है, लेकिन इसमें कहीं कोई विशेष बात नहीं मिली है हमें। शाकाहारी मांसाहारी दोनों खाना का प्रचलन था और संगीत, गीत, चौपड़ खेलना, जानवरों की लड़ाई आदि मनोरंजन के साधन थे। सबको दफनाने और जलाने और खुले में रखने तीनों तरह का प्रथा था। और इस तीनों तरह के प्रथा को अगर मैं अलग-अलग धर्म से आज के डेट में कर दूं तो देखो, सबको दफनाने का काम आज के डेट में इस्लाम धर्म मानने वाले लोग सबको दफनाते हैं, आप इसको जानते हैं। जो हिंदू धर्म मानते हैं, जिसको सनातन बोलते हैं, वो सब सबको क्या करते हैं, जलाते हैं। और जो शायद पारसी है, इसके लेकर के मुझे थोड़ा सा आप करेक्ट कर देंगे, वो सबको खुले में रख देते हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पे अगर आप कहेंगे और कुछ लोग अगर दावा करेगा कि देखो सबको दफनाया जाता था, या देखो सबको जलाया जाता था, या देखो सबको खुले में, तो इस इन दावों के आधार पे हम किसी एक धर्म से हड़प्पा सभ्यता को नहीं जोड़ सकते हैं। दरअसल हड़प्पा सभ्यता का कोई धर्म ही नहीं था, वो प्रकृति को मानते थे और प्रकृति के हिसाब से अपना काम करते थे। इस बात को अच्छे तरीके से समझिएगा। और ये जो तीनों प्रथाएं अगर थी तो ये डिपेंड करता है कि वो किस तरीके की चीज़ें थी। जैसे हड़प्पा सभ्यता के कुछ साइट पे हो सकता है कि दफनाने की प्रक्रिया चल रही हो, कुछ साइट पे लकड़ी वगैरह हो और क्या बोलते हैं नदी वगैरह का विशेष व्यवस्था है तो वहाँ पे जलाने की प्रक्रिया चल रही होगी, कुछ जगह पे ऐसे ही खुले रख देते होंगे। तो ये डिपेंड करता है रिसोर्सेज के ऊपर भी और डिपेंड करता है कि वहाँ के प्रचलन के ऊपर भी। इससे किसी के धर्म को रिलेट करने की कोशिश आप नहीं करेंगे यहाँ पे, सिर्फ इस पद्धति के हिसाब से, यानी कि मृत्यु के बाद के रिचुअल्स के हिसाब से। चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम लोग। यहाँ पर देखिए पद्धति है, देखिए अच्छा जो सबको दफनाने की पद्धति थी युगल सवा समाधान था। ये देखो ये युगल है, यहाँ पे मैं लिख दूं, ठीक है, ये युगल है, युगल समाधान है, युगल कपल है, कपल है, दोनों कह रहा है कि चलो मरे साथ में आ ही गए हो तुम भी, तो दोनों कपल है और सिंगल सिंगल भी है, ठीक है, ये सिंगल सिंगल है, आप देख रहे हैं, ठीक है। मरने पे ऐसा प्रावधान था कि उनके साथ कुछ बर्तन, कुछ सामान, कुछ चावल, कुछ अनाज वगैरह दिए जाते हैं। अब देखिए जहाँ भी साइट्स मिला है वहाँ पर कुछ ना कुछ सामान मिले हैं, देखिए जहाँ देखिए इनके इनके पास भी सर के तरफ, और मैक्सिमम आप देखिए सर के तरफ मिला है आपको कुछ ना कुछ लकड़ी के आ, क्या बोलते हैं मिट्टी वगैरह के घड़ा वगैरह जिसमें अनाज उनाज रख दिया जाता होगा। शायद ये मान्यता हो कि शायद क्या इन जो एविडेंस है इससे ये पता चलता है कि ये मान्यता जरूर रही होगी कि मरने के बाद भी उनको चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है और वो चीज़ें हम उनको दे ताकि उनकी जीवन जो है ना मरने के बाद भी चलते रहे। तो अगर मरने के बाद भी चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है तो एक घड़ा अनाज से तो उनका जीवन नहीं चलेगा, वो तो मुश्किल से एक दो में एक दो चार दिनों में खा जाएगा अगर मरने के बाद भी उसका यूज होता है तो। तो ऐसा कुछ होता नहीं है। अगर ऐसा होता तो फिर खुदाई में वो अनाज और वो घड़ा नहीं निकलता, वो ईश्वर के यहाँ निकलता, ठीक है। तो ऐसा कुछ नहीं होता, ये बस और कुछ नहीं है, बना दिया है लोग प्रचलन और उसको मान रहे हैं। हाँ, प्रचलित मान्यताओं के खिलाफ में अगर जा कर के आप खड़ा होंगे तो उसके लिए बहुत दुख भोगना पड़ेगा, गाली सुनना पड़ेगा, घर से निकालना हो, निकाला, निकाल दिया जाएगा। हो सकता है जैसे राजा राम मोहन राय को घर से निकाल दिया गया था। तो कभी भी प्रचलित मान्यताओं के आगे अगर आप खड़ा होते हैं, प्रचलित मान्यताओं के खिलाफ में खड़ा होते हैं, तो आपके जिगरा में बहुत दम चाहिए, आपके मेंटल जो लेवल है वो बहुत स्ट्रांग चाहिए। मतलब मुझे लगता है कि महात्मा गांधी से भी ज़्यादा स्ट्रांग मेंटल लेवल चाहिए, क्योंकि साधारण आदमी इतना बड़ा रिस्क नहीं ले सकता है कि एक मान्यताओं के खिलाफ खड़ा होकर के और करना शुरू करे। लोग उसको मार भी देते हैं, ये भी बात आप समझ लीजिएगा, ठीक है। ऐसा बहुत प्रमाण मिला है। आ, क्या बोलते हैं, कोपरनिकस की मृत्यु हो गई थी, आप पढ़ लीजिएगा कोपरनिकस ने किस तरीके से प्रचलित मान्यताओं के खिलाफ में खड़ा हुआ था। चलिए आगे बढ़ते हैं indus valley civilisation के बारे में।
कुछ प्रमुख स्थलों के बारे में बात करते हैं और चूंकि तस्वीरें बहुत सारी दिखाए हैं, बातें बहुत किए हैं, तो यहाँ पे कुछ कुछ बातें हम करते हुए चले जाते हैं। मोहनजोदड़ो, मोहनजोदड़ो का मतलब ही होता है मृतकों का टीला, एग्जाम का क्वेश्चन, ठीक है, एग्जाम का क्वेश्चन। राजधानी नगर कहा जाता है, एग्जाम का क्वेश्चन। सिंधु नदी के किनारे है, एग्जाम का क्वेश्चन। यहाँ से अन्न का भंडार मिला है, यानी कि जो कोठार की बात की थी वो एग्जाम का क्वेश्चन है, ठीक है, एग्जाम का क्वेश्चन है। विशाल स्नानागार मिला है, एग्जाम का क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए वो हम आपको दिखा दिए विशाल स्नानागार। पक्की ईंटों से मकान पक्की ईंटों से बने थे, बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है। सूती कपड़े का टुकड़ा मिला है, एग्जाम का क्वेश्चन है। मदर गॉडेस एग्जाम का क्वेश्चन है। कांसे की नर्तकी मिली है, एग्जाम का क्वेश्चन है। पशुपति की मुहरे मिले हैं, एग्जाम का क्वेश्चन है। सभ्यता का सबसे बड़ा नगर है, एग्जाम का क्वेश्चन है। ध्यान रखिएगा कितने सारे एग्जाम का क्वेश्चन सिर्फ यहीं से आ गया, तो इसको आप अच्छे तरीके से समझिएगा, अच्छे तरीके से लिख लीजिएगा। और चूंकि इसके बारे में चर्चा करते हुए आए हैं तो यहाँ पे ज़्यादा चर्चा करने की जरूरत हमको नहीं है। चलिए आगे हम लोग बात करते हैं हड़प्पा के बारे में, ठीक है। पाकिस्तान के मोंटगोमरी जिले में है, एग्जाम का क्वेश्चन है। रावी नदी के किनारे एग्जाम का क्वेश्चन है। सबसे पहले खुदाई की गई स्थल एग्जाम का क्वेश्चन है, क्यों इसलिए इसे हड़प्पा कहा जाता है, हमने शुरू में आपको बताया। अन्नागार मजदूरों का एक श्रृंगी पशु का मुहर, चित्रित वेतन, पासा, मातृदेवी की मूर्ति आदि का प्रमाण मिला है, यह भी एग्जाम का क्वेश्चन है। तो हड़प्पा से ये सारी चीजें प्रमाण में मिले हैं, इसको आप अच्छे तरीके से देखिएगा। अब देखते हैं लोथल से हमें क्या क्या मिला है। तो लोथल बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको डॉकयार्ड यहाँ से देखिए गोदीवाड़ा का प्रमाण मिला है, एग्जाम का क्वेश्चन है। भोगवा नदी के किनारे गुजरात में है, एग्जाम का क्वेश्चन है, ठीक है। सिंधु सभ्यता का पोर्ट सिटी कहा जाता है, एग्जाम का क्वेश्चन है। धान की भूसी मिली है, एग्जाम का क्वेश्चन है। यहाँ से मैंने आपको बताया था कि धान यहाँ से मिला है। अग्निकुंड का साक्ष्य मिला है, एग्जाम का क्वेश्चन है। हाथी दांत का पैमाना और मन के बनाने का कारखाना मिला है, एग्जाम का क्वेश्चन है। तो आप देख लीजिए कितना सारा एग्जाम का क्वेश्चन हर जगह से आपको निकल के आ रहा है। और जानबूझ करके मैं यहाँ पे इस तरीके से लिखा हूँ ताकि एग्जाम के क्वेश्चन आपके छूटे नहीं। समझाने का काम तो हम लोगों ने बहुत सारा किया है और आपको जरूरत पड़ेगा तो आगे भी समझाएंगे। कालीबंगा जिसको, जिसका मतलब होता है काले रंग की चूड़िया, एग्जाम का क्वेश्चन है, राजस्थान में है, एग्जाम का क्वेश्चन है, गंगानगर जिले। घग्गर नदी के अग्निकुंड का साक्ष्य मिला है, यह भी एग्जाम का क्वेश्चन है। और लकड़ी के नाली बेहतर जल निकासी का प्रमाण का अभाव है, ये एग्जाम का क्वेश्चन है। जुते हुए खेत का प्रमाण जो पहले हमने बताया, ये भी एग्जाम का क्वेश्चन है। ये बात याद ध्यान में रखेंगे कालीबंगा से। उसके बाद बनवाली की बात करते हैं, ये हरियाणा से मिला है, एग्जाम का क्वेश्चन है, ठीक है। रंगोई नदी के किनारे एग्जाम का क्वेश्चन है। मिट्टी के बर्तन यहाँ पे बेहतर जल निकासी का अभाव यहाँ भी मिला है, तो ये भी पॉइंट आप ध्यान रखिएगा। एग्जाम का क्वेश्चन हरियाणा और रंगोई नदी है। चलिए ठीक है, उसके बाद धौलावीरा बहुत इंपॉर्टेंट साइट है, कई बार एग्जाम का क्वेश्चन बना है, शुरुआत शुरू सूरत में है, एग्जाम का क्वेश्चन है। सबसे विकसित जल निकासी का प्रणाली, ये क्वेश्चन एग्जाम का है कि अगर आपसे क्वेश्चन पूछे कि चूंकि देखो हड़प्पा सभ्यता का प्रमाण ही यही है कि उसका विकसित जल निकासी प्रणाली है, लेकिन उसमें भी अगर कहे सबसे विकसित जल निकास प्रणाली तो वो आपको धौलावीरा से मिलेगा, एग्जाम का क्वेश्चन है, इसको आप अच्छे तरीके से समझिएगा, ठीक है। एकमात्र शहर जो तीन भागों में विभाजित है। अब देखिए मैंने आपको क्या कहा था कि शहर ज्यादातर दो भागों में विभाजित है, लेकिन ये एकमात्र शहर है जो तीन भागों में है, तो ये भी एग्जाम का क्वेश्चन बन जाता है। स्टेडियम का प्रमाण मिला है एग्जाम का क्वेश्चन, यानी कि स्टेडियम था यहाँ पे खेलकूद। अब स्टेडियम से क्या यहाँ पे खेलकूद समझ में आ रहा है, और आप देखें कि मनोरंजन के लिए खेल कूद, पशुओं को लड़ाना, तो स्टेडियम में पशुओं को लड़ाते थे, खेल कूद होता होगा, ये बात आप ध्यान में रख सकते हैं। हिंदी इंग्लिश दोनों में लिखा हुआ है। चाहुंदारो सिंध प्रांत में है, एग्जाम का क्वेश्चन है। किलेबंदी नहीं, अब मैंने क्या बताया कि कुछ कुछ साइटों का किलेबंदी नहीं की गई थी, तो यहाँ पर देखो चाहुंदारो का किलेबंदी नहीं की गई थी, तो एग्जाम का क्वेश्चन है। मन के बनाने का कारखाना। गुजरात रंगपुर, यहाँ से चावल के दाने मिले हैं, एग्जाम का क्वेश्चन है, ठीक है। तो ये जो कुछ कुछ बातें मैंने आपको बताया और जो कुछ एग्जाम का क्वेश्चन हमने बताया वो ध्यान में आप रखेंगे। और ये हड़प्पा के पतन का कारण है, जिसमें पतन में कहते हैं कि आर्यों का आक्रमण हुआ था, तो भी देखिए हड़प्पा के पतन का कोई एक कारण तो हो नहीं सकता इतने बड़े। आर्यों का आक्रमण, संसाधनों का व्यय, जलवायु में परिवर्तन, बाढ़ का प्रकोप, नदियों की धारा बदल जाना, अग्नि का प्रकोप और व्यापार में गिरावट। तो ये सारे आ, आ, कारण है जो हड़प्पा सभ्यता के पतन का है। अगर मैं इसको एक्सप्लेन कर दूं तो मैं ऐसे एक्सप्लेन करूंगा। आर्यों का आक्रमण, चूंकि आप जानते हैं कि हड़प्पा के ठीक बाद वैदिक सभ्यता शुरू होता है और वैदिक लोग आर्यन कहलाते थे और वो लोहे के बारे में जानते थे, और दूसरी बात है कि वो घोड़े से आते थे, तो कहीं ना कहीं यहाँ पर आने के बाद उनको स्थानीय लोगों से ल, आ, कुछ लड़ाई झगड़ा तो हुआ होगा, तो इस वजह से आर्यों के प्रयोग के बारे में यहाँ पे बात हो रही है। एक दूसरा, हड़प्पा सभ्यता पके हुए ईंटों का प्रयोग करते थे तो बहुत तेजी से जंगलों को जलाया होगा, और संसाधनों का प्रयोग किया होगा। घर बनाते थे दो तीन फ्लोर का, लकड़ी का घर होता था, ईंट का भी होता था, तो उसमें संसाधनों का जरूरत से ज़्यादा व्यय हो गया होगा, इससे भी हड़प्पा सभ्यता कमजोर पड़ गया होगा। जलवायु में परिवर्तन, आप जानते हैं कि जहाँ हड़प्पा सभ्यता फला फूला, आज के डेट में वो राजस्थान का इलाका जो है ना पूरा का पूरा बंजर इलाका है, आप समझते हैं, और पाकिस्तान में भी वो इलाका बहुत ज़्यादा डेवलप नहीं है, तो कहीं ना कहीं जलवायु परिवर्तन, और आप जानते हैं कि वहाँ पे बारिश का पैटर्न भी कम हो गया है, तो जलवायु में परिवर्तन कहीं ना कहीं सभ्यता के डेवलपमेंट में ये आ, आ, कमी लाई होगी, सभ्यता को रोकने का काम किया होगा। बाढ़ का प्रयोग हो सकता है, नदियों की धारा के दिशा में परिवर्तन से शहरों को न पानी नहीं मिलना, या नदी की दिशा से पूरे के पूरे शहर का बह जाना, दोनों हो सकता है। अगर पैटर्न चेंज हो गया, शहर से दूर धारा चला गया, तो शहरों को पानी सही तरीके से नहीं मिल पाना, आवागमन के साधन में प्रयोग होना, तो सभ्यता को क्या कमजोर करेगा, या फिर नदी के पैटर्न बदलने से पूरा का पूरा शहर भी बर्बाद हो सकता है, तो ये बात भी आप ध्यान में रखिएगा, ठीक है। अग्नि के प्रयोग, प्रकोप या व्यापार में गिरावट, तो ये सारे पतन का कारण हो सकते हैं। यहाँ पे एक बात रखिएगा, जो भी बात मैंने आपको बताया उसमें सबसे इंपॉर्टेंट हमारा शहरों को लेकर के है, इसको आप जरूर अच्छे से देखिएगा। शहरों से एग्जाम का क्वेश्चन बहुत आया है, जहाँ भी मैंने एग्जाम का क्वेश्चन एग्जाम का क्वेश्चन बोला है वो एग्जाम का क्वेश्चन रहा है, तो इसको आप ध्यान में आप जरूर रखेंगे। यहाँ पे हम हड़प्पा सभ्यता को रोकते हैं और हड़प्पा सभ्यता को लेकर के अगर कोई चीज़ आपको अगर समझ में नहीं आए तो आप कमेंट करेंगे, मैं आपको फिर से समझाने की कोशिश करूंगा। एग्जाम का क्वेश्चन बनाइए, एग्जाम का क्वेश्चन मुझे पूरा विश्वास है कि पूरा पूरा सॉल्व होगा, ये भी क्वेश्चन छूटेगा नहीं। तो एग्जाम का क्वेश्चन बनाइए और एग्जाम के क्वेश्चन बनाने के बाद हमें आ, क्या बोलते हैं, कमेंट भी कीजिए। कमेंट आप नहीं करते हैं, एग्जाम का क्वेश्चन जरूर बनाइए और कमेंट कीजिए, यानी कि previous year question paper solve कीजिए। मार्केट से ले आइए आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर, बहुत सारे प्रकाशन का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर बाजार में बिकते हैं। मैं तो क्वेश्चन आपको दूंगा ही, लेकिन मेरा क्वेश्चन बिक के लास्ट में आएगा, आप जानते हैं, और आंसर के साथ। तो मार्केट से ले आइए, सॉल्व करते चलिए। देखिए, किसी भी चीज़ को पढ़ने का सबसे अच्छा तरीका क्या होता है कि अगर सर ने किसी चीज़ को पढ़ा दिया है तो घर पे उसे पढ़े और उसके साथ क्वेश्चन एग्जाम का सॉल्व कर ले। इससे क्या होगा कि आपका वो चीज़ अपना बन जाएगा, यानी कि आप आपका हो जाएगा वो, ठीक है। तो आप जीएस के लिए सिर्फ एक घंटा समय दीजिए, जैसे एक डेढ़ घंटा इसको पढ़े हैं और आधा घंटा एग्जाम का क्वेश्चन सॉल्व करने में, ठीक है। पीडीएफ तो आपको मिल रहा है तो नोट्स बनाने की जरूरत नहीं है। कुछ कुछ जो मैं लिखा हूँ उसको थोड़ा सा लिख लीजिएगा, वो तो थोड़ा सा पॉइंट है। तो बस इसी से आपका काम हो जाएगा। तो चलते हैं, thank you, thank you very much. मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में।